तांत्रिक साधक में फ़र्क क्या होता है और एक मिसकंसेप्शन क्या बना हुआ है हम लोगों के मन में?
सुख जो है उसे देख सकते हैं, दुख देखा जा सकता है, लेकिन पीड़ा का अनुभव ही हो सकता है। महादेव ने महादेवी को अलग करके इतना ही कहा कि अब आप महाप्रलय की साक्षी बनने वाली हैं। उन्होंने उस महाप्रलय को देखने के लिए देवी माँ को दिव्य दृष्टि दी, उनके ललाट के ऊपर स्पर्श किया। Mantra is like a nuclear bomb. आप उसका उपयोग किस इंटेंशन के साथ कर रहे हैं ना, वो ज़्यादा मैटर करता है। और उसी वक्त पे महादेव ने अपने त्रिशूल से डमरू को अलग किया और डमरू बजाना शुरू किया। जैसे जैसे डमरू बजता गया, उस डमरू से जो नाद उत्पन्न हुआ वो सात करोड़ अलग अलग मंत्र का प्रादुर्भाव हुआ।
एक ऐसे मंत्र जो आप बता दो, जैसे मनी के लिए ये है, या व्यवसाय को बढ़ाने के लिए ये है, या शादी के लिए ये है, या एजुकेशन के लिए, ऐसा कोई मंत्र? राधे राधे। आज हमारे PODCAST पे parakh om bhatt जी आए हुए हैं और आज के हमारे PODCAST का जो उद्देश्य है वो यही है कि आप तक अकल्ट रहस्य नहीं होता, रहस्य, ये जितने सब्जेक्ट हैं जिसमें आप तंत्र, तांत्रिक, Vashikaran, काला जादू, ब्लैक मैजिक, भूत प्रेत, ये एक्चुअल में क्या होते हैं और कितनी गलत भावना या कितने मिथ हमारे मन में बैठे हुए हैं, कितनी भ्रांतियां हमारे मन में बैठे हैं हुई हैं, क्योंकि हम डरने लग गए हैं इन सब चीज़ों से, जबकि इन सारे सब्जेक्ट्स का काम हमें एम्पावर करना है, हमें डराना नहीं है। तो ये भ्रांतियां हम पराख जी के साथ करेक्ट करेंगे और उनसे काफ़ी कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। वो सारी प्रैक्टिसेस जो हम रियल लाइफ में करके अपने आप को लाभ पहुंचा सकते हैं या फिर हम अपने ईस्ट के साथ कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। पराख जी को लॉन्ग अवेटेड गेस्ट की सूची में मैंने रखा है क्योंकि बहुत दिनों से हम इनके साथ PODCAST करना चाहते थे और इन्होंने समय निकाल कर आज हमारे साथ आप आए हैं, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया Parakh ji the Arun Pandit show में आने के लिए।
थैंक यू, नमस्ते अरुण जी और Radhe Radhe. Thank you so much for inviting me here. I am truly grateful to all of you.
Parakh ji, आ, जितनी मेरी आपसे अभी ऑफ कैमरा बात हुई है, आपका तंत्र और साधना, मैंने आपसे पूछा ना आपको तांत्रिक कहूँ या मैं क्या कहूँ, तो आपने कहा कि मुझे साधक कहो, ठीक है। सो ये तांत्रिक साधक में फ़र्क क्या होता है और एक मिसकंसेप्शन क्या बना हुआ है हम लोगों के मन में?
देखिए, साधक जो रहते हैं उनकी यात्रा कभी रुकती नहीं, और ये एक ऐसा अगाध सागर है जहाँ पे हम तंत्र शास्त्र की बात करें, मंत्र शास्त्र की बात करें या फिर यंत्र शास्त्र की बात करें, साधना की बेसिकली बात करें, वहाँ पे हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि ये अगाध सागर है, बहुत ही बड़ा समुद्र है और इसका कोई अंत नहीं है। तो तांत्रिक एक बहुत ही सीमित दायरे में चीज़ बन के रह जाती है, वो एक उपमा जो रहती है, वो एक जो संज्ञा दी जाती है किसी को। तो मैं नहीं चाहता कि मैं अपने आप को पहले परिपूर्ण नहीं मानता।
मैं हमेशा यही मानकर चला हूँ कि मैं सीख रहा हूँ सारी चीज़ें, तो मैं एक साधक ही हूँ। मैं एक विद्यार्थी हूँ जो अपनी यात्रा पर निकल चुका है, मैं धीरे-धीरे सीख रहा हूँ और इसी वजह से मैं अपने आप को साधक कहना ज़्यादा पसंद करता हूँ, जबकि तांत्रिक या महातांत्रिक उन्हें कहना ज़्यादा बेहतर है जिन्होंने अपनी जीवन में वो साधना जो उच्च स्तर की, उच्च कोटि की साधना होती है, वो कर ली होती है और देवी माँ को या देवता को जागृत कर लिया होता है। तो मैं तो अभी सिर्फ एक राहबर हूँ, एक पथिक हूँ जो चलना अभी शुरू किया है मैंने, इसी वजह से I am a साधक। ओम गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। अखंडमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः। ॐ भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः, भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः, स्थिरैरङ्गे स्तुष्टुवागं सस्तनुभिः व्यशेम देवहितं यदायुः। स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः, स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः, स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः, स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ शान्तिः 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 सुशांतिर्भवतु। मैं अपने गुरु श्री ओम स्वामी तथा आप सभी के अंदर विराजमान माँ आदि पराशक्ति को साष्टांग दंडवत प्रणाम करता हूँ, जिनकी दिव्य प्रेरणा से आज हम सब यहाँ पे एकत्रित हुए हैं। ओम श्री मात्रे नमः।
पराग जी, आप बिलीव नहीं करोगे, ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई वेव आ रही है, पॉजिटिव वेव। तो एक ऑरा बड़ा अच्छा लग रहा था जब आप ये मंत्र पढ़ रहे थे। I can't believe, मतलब इतना पॉजिटिव होता। शायद कोई मंत्र आप बार बार करो तो ये इस तरह से वाइब्स क्रिएट हो जाती हैं।
मंत्र का शास्त्र ही यही है। जब आप किसी एक मंत्र को जागृत करते हैं उसके बार-बार उच्चारण के माध्यम से, वो अगर मैं एक लेमैन लैंग्वेज में बात करूं तो कोई एक पाषाण शिला है, एक चट्टान है मान लीजिए, अगर उसके ऊपर आप पानी की बूंद लगातार एक ही फ्रीक्वेंसी के साथ गिराते रहेंगे ना, एक ना एक दिन उस चट्टान में छेद हो ही जाएगा। अगर कोई मंत्र का उच्चारण आप बार-बार लगातार एक श्रद्धा के भाव के साथ, समर्पण के साथ, भक्ति के साथ कर रहे हैं, तो उसका जागृत होना तय है। अभी हमने स्वस्ति वांचन किया जहाँ पे हमारे वातावरण में जो भी शुभ ऊर्जा है उनको हमने आवाहन दिया और स्वस्ति वांचन किया ही इसलिए जाता है ताकि आपके आसपास जो पॉजिटिव एनर्जी है वही विद्यमान हो। और हमने गुरु की ऊर्जा को जागृत किया। तो ये हमारी स्तुति के पीछे का एक रहस्य था। और मंत्र शास्त्र के मूल में अगर हम उतरे तो अरुण जी बहुत ही सुंदर एक कथा प्राप्त होती है। आज से करोड़ों साल पहले जब महादेव कैलाश पर थे और उनका ध्यान योग खत्म ही हुआ था, पूर्ण ही हुआ था, उस वक्त पे वे आने वाले थे देवी के भवन में, जिसे शास्त्रों में नाम दिया गया है चिंतामणि गृह। ललिता सहस्त्रनाम में एक बहुत ही सुंदर माँ का नाम आता है, चिंतामणि गृहांतस्था, यानी कि जिनका निवास स्थान जो है वो चिंतामणि गृह है, वहाँ पे माँ निवास करती हैं। और महादेव का आगमन होने वाला था चिंतामणि गृह में। सभी जो नित्याएं थी माँ की, नित्या यानी संगिनी शक्तियाँ, नित्याय, योगिनी, यक्षिणी, गंधर्व जो सारे थे, वो सभी महादेव के आगमन के लिए उत्साहित थे, उत्सुक थे। तैयारियां की गई, महादेव का आगमन हुआ। अच्छा, उस समय तक महादेव ने महादेवी को कैलाश में नहीं लेकर गए थे। उन्होंने कैलाश का दर्शन किसी को भी नहीं कराया था उस वक्त तक। और महादेव आए, महादेव ने उनकी खूब सेवा करी, उनकी बहुत भक्ति करी और बहुत लंबे समय के बाद महादेव ने जब देवी जी के साथ समय व्यतीत किया, उसके बाद उन्होंने महादेवी को कहा कि अब समय आ चुका है कि मैं कैलाश पर वापस लौट जाऊं। महादेवी बहुत ही ज़्यादा आश्चर्य में थी। उन्होंने महादेव से पूछा कि महादेव, आपके पास यहाँ पे सब कुछ सुख सुविधाएं जो है वो उपलब्ध हैं, आप यहाँ पे जो चाहेंगे आपको सब प्राप्त हो सकता है, क्योंकि चिंतामणि गृह में दुख, पीड़ा, हताशा ऐसे कोई नकारात्मक भावनाओं का स्थान नहीं था। सब लोग मिलजुल कर रहते थे और जो दिव्य ऊर्जाएं थी वो वहाँ पे एक साथ रहती थी। और महादेवी के इस विधान से महादेव ने मुस्कुराकर इतना ही कहा कि हे देवी, हे वरानने, हे भद्रे, आपको ज्ञात नहीं है कि हमारा ये एकमात्र ग्रह ही ऐसा नहीं है जहाँ पे जीव सृष्टि है। वे महादेवी को चिंतामणि गृह से बाहर लेकर आए। उन्होंने एक विस्तृत ब्रह्मांड महादेवी को दिखाया कि जे ये सामने जो आप ब्रह्मांड देख रही हैं, उस ब्रह्मांड में करोड़ों तारे हैं, करोड़ों ग्रह हैं, उसके ऊपर असंख्य जीव सृष्टि जो है वो विद्यमान है। उनके पास मेरी ऊर्जा चिरकालीन समय तक नहीं रहती, कुछ वक्त तक ही रहती है और उनको मेरी ऊर्जा की आवश्यकता हमेशा रहती है। उनके ऊपर मेरी कृपा जो है वो बार-बार होनी चाहिए और उसी कृपा को कायम रखने के लिए मैं कैलाश जाता हूँ। वन पॉइंटेड कॉन्सेंट्रेशन यानी कि एकाग्र चित्त के साथ समाधि में मैं उतर जाता हूँ, ताकि जो भी हमारा पूरा ब्रह्मांड है जो संचालित हो रहा है उसके ऊपर मेरी कृपा बरकरार रहे। महादेवी दुख और हताशा के कॉन्सेप्ट से अनजान थी, अनभिज्ञ थी और उसी वक्त महादेव ने उनसे कहा कि मुझे कैलाश जाना होगा। महादेवी ने उनसे कहा कि ये कैसे संभव है महादेव, मुझे तो पता ही नहीं है कि दुख क्या होती है, पीड़ा क्या होती है। हाँ, मुझे विरह की भावना, वियोग पता है, क्योंकि जब आप यहाँ से कैलाश गमन करते हैं उस वक्त पे मैं वियोग जो है वो सहती हूँ, उसके अलावा मुझे और कोई भावना के बारे में नहीं पता। तब महादेव ने उनसे कहा कि पीड़ा जो है वो अनुभूति उसकी की जा सकती है, उसका, उसको देखा नहीं जा सकता। आप सुख जो है उसे देख सकते हैं, दुख देखा जा सकता है, लेकिन पीड़ा का अनुभव ही हो सकता है। और उस वक्त पे महादेवी ने उनसे कहा कि मुझे सुख, दुख और ये कर्म का चक्र क्या होता है वो देखना है। उसी समय हवा जो चल रही थी वो थम गई। उसी समय सारे जो ग्रह नक्षत्र थे वो जैसे एक समय थम जाता है उस, उसकी तरह वो सारे ग्रह नक्षत्र जो थे वो अपनी जगह पर स्थिर हो चुके थे। और महादेव ने महादेवी को इतना ही कहा कि हे वरानने, आपको अनुभूति तक नहीं है, आपको अनुमान तक नहीं है कि ये आपने क्या कह दिया। जहाँ पे शक्ति जो है वो प्रोमिनेंट रहेंगी। और महादेव ने उस समय पे तय किया कि महादेवी को कैलाश ले जाया जाए। उन्होंने देवी से कहा कि मैं आपको एक ऐसी घटना के दर्शन कराऊंगा जो आपके अलावा किसी और को प्राप्त नहीं होंगे किसी भी कल्प में। दोनों कैलाश गए। महादेव बहुत लंबे अरसे तक समाधि में बैठ गए। समाधि में बैठने के बाद महादेवी कैलाश पर थी, लेकिन फिर भी उन्हें चिंतामणि गृह याद नहीं आ रहा था, क्योंकि महादेव ही उनके लिए सब कुछ थे। बहुत लंबा समय बीत गया। महादेव ने आंखें खोली। उन्होंने अपने आसन पर से उठकर महादेवी को इतना ही कहा कि अब आप जिसकी साक्षी बनने वाली हैं वो कई कल्पों के बाद एक बार ऐसी घटना होती है जो देख पाएंगे आप, और हर बार इस घटना के दर्शन आपको ही होंगे। उस वक्त पे महादेवी बहुत ही ज़्यादा डर गई। उस वक्त तक उन्हें डर क्या होता है, भय क्या होता है, ये मालूम नहीं था।
महादेवी ने कहा कि महादेव मुझे कुछ हो रहा है, मुझे बेचैनी हो रही है, मुझे पता नहीं इसे क्या नाम दूं मैं। और महादेव ने उन्हें अपने आलिंगन में ले लिया और शांत करने की कोशिश की, प्रयास किया, लेकिन हो नहीं पाया। और उसी वक्त पे जब समय आ चुका था महाप्रलय का, जिसे आज की तारीख में हम डिस्ट्रक्शन कहते हैं, या फिर अगर शास्त्र की भाषा, भाषा में बात करें तो उसे ट्रांसफॉर्मेशन का नाम दिया गया, परिवर्तन का नाम दिया गया है। महादेव ने महादेवी को अलग करके इतना ही कहा कि अब आप महाप्रलय की साक्षी बनने वाली हैं। उन्होंने उस महाप्रलय को देखने के लिए देवी माँ को दिव्य दृष्टि दी, उनके ललाट के ऊपर स्पर्श किया और दिव्य दृष्टि प्रदान की। दूर हो गए वे महादेवी से, बहुत दूर चले गए, करोड़ों प्रकाश वर्ष दूर चले गए। और महादेवी को फिर भी महादेव बहुत नज़दीक लग रहे थे। और उसी वक्त पे महादेव ने अपने त्रिशूल से डमरू को अलग किया और डमरू बजाना शुरू किया। जैसे जैसे डमरू बजता गया, उस डमरू से जो नाद उत्पन्न हुआ वो सात करोड़ अलग अलग मंत्र का प्रादुर्भाव हुआ। और ललिता सहस्त्रनाम में बहुत ही सुंदर एक श्लोक है, महेश्वर महाकल्प महातांडव साक्षिणी महाकामेश महिषी महात्रिपुर सुंदरी। जो महातांडव की साक्षिणी है, जो एकमात्र महादेवी जिन्होंने महातांडव देखा हुआ है, महाप्रलय देखा हुआ है, महेश्वर महाकल्प, महाकल्प के अंत में महेश्वर जब महातांडव करते हैं, उनकी जो साक्षिणी है वही है महादेवी। और इसी वजह से ललिता सहस्त्रनाम में महादेवी का एक नाम दिया गया है महातांडव साक्षिणी, क्योंकि महादेवी ही वो है जो महामंत्रा महायंत्रा महातंत्रा महासना महायागक्रमाराध्या महाभैरव पूजिता। माँ ही स्वयं महामंत्र है, माँ ही स्वयं स्वयं महायंत्र भी हैं और माँ ही महातंत्र भी हैं। तो महादेवी ने जब ये पूरा महातांडव देखा, वे बहुत ही ज़्यादा डर गई थी। महातांडव जैसे जैसे आगे बढ़ता जा रहा था, वैसे वैसे जो समस्त ब्रह्मांड था वो महादेव के देह के ऊपर विद्यमान हो रहा था। करोड़ों ग्रह जो थे वो आके जैसे एक फूल होते हैं, पुष्प जैसे होते हैं, वैसे उनके देह में आके विराजमान हो रहे थे, विद्यमान हो रहे थे। धीरे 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 समय के साथ समस्त सृष्टि जो है उसका नाश हो गया और समस्त सृष्टि, समस्त ब्रह्मांड महादेव के अंदर आकर विराजमान हो गया। और उसके बाद स्वयं महादेवी जो थी वो भी महादेव के अंदर विराजमान हो गई। और जब ये महाप्रलय की क्रिया पूर्ण हुई, प्रक्रिया पूर्ण हुई, उस वक्त पे फिर से शुरू हुआ सृजन और समस्त ब्रह्मांड का उसकी उत्पत्ति हुई। और महादेवी को दुख, हताशा और पीड़ा क्या होती है ये समझाने के लिए महादेव ने उनको पंच महाभूत के शरीर में जन्म लेने के लिए प्रार्थना की।
महादेवी दक्ष प्रजापति और देवी प्रसूति के वहाँ पे उनका जन्म हुआ। और आप जानते ही हैं, देवी सती जी ने अपने आप को आत्मविलोपन किया था यज्ञ कुंड में भस्मीभूत होकर। वो पहला कल्प था जहाँ पे अग्नि का प्रादुर्भाव हुआ था।
ओके।
उस वक्त तक, उस समय तक अग्नि थी ही नहीं, अग्निदेव थे ही नहीं। तो सती जी जब उन्होंने आत्मविलोपन किया, फिर से महादेव के साथ एकाकार हुए, उस वक्त पे देवी माँ ने कहा कि महादेव, जब तक मैं चिंतामणि गृह में थी तब तक तो मुझे पता ही नहीं था कि पीड़ा क्या होती है, दुख क्या होता है, हताशा क्या होती है, लेकिन मनुष्यों के बीच में रहकर मुझे पता चला कि ये कितना ज़्यादा दुष्कर जीवन होता है जीने के लिए। और मुझे उपाय बताइए मेरे बच्चों के लिए, मेरे संतान के लिए मैं कैसे उनको राहत दे पाऊँ। महादेव ने कहा कि जो मैंने महातांडव के वक्त डमरू बजाया था और उस वक्त पे जो महातांडव किया था, उस तांडव के दौरान जो मंत्र का मंत्र का प्रादुर्भाव हुआ था, अगर उन सात करोड़ मंत्र में से कोई एक मंत्र भी अगर इंसान जो है वो पूरा जीवन जपता रहेगा, अगर सोर्स के साथ, मूल के साथ, यानी कि स्रोत के साथ जुड़ा रहेगा, तो उसे अपने पीड़ा से मुक्ति मिलेगी, क्योंकि पीड़ा अज्ञान से जन्म लेती है। जब अज्ञानता होती है तभी पीड़ा आती है। तो मनुष्य को अज्ञानता से मुक्ति दिलाने के लिए जो है आपको मंत्र शास्त्र का सहारा लेना पड़ेगा। और महादेवी ने कहा कि महादेव, मैं डरी हुई थी, मेरे अलावा किसी ने आपका महातांडव देखा नहीं, मैंने सात करोड़ मंत्र को नोटिस भी नहीं किया, देखा तक नहीं, तो मैं कैसे उस मंत्र को अपने बच्चों तक पहुंचा पाऊंगी। तो महादेव ने मुस्कुराकर कहा कि महादेवी, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, मैं फिर से एक तांडव करूंगा जो होगा आनंद तांडव, जो महातांडव से अलग रहता है। महातांडव महाप्रलय के वक्त किया जाता है, बाकी तांडव के भी अलग-अलग प्रकार हैं। उसमें से एक तांडव जो है जो महादेव अपने सौम्य भाव में करते हैं, जब उल्लासित होते हैं तब करते हैं, वो है आनंद तांडव। और आनंद तांडव के वक्त महादेव ने फिर से जो तांडव किया, जो नृत्य किया, जो नटराज के तौर पर जिसे हम आज पूछते हैं, उस वक्त सात करोड़ मंत्र फिर से प्राप्त हुए। और जो ऋषि मुनि उस वक्त तक निर्गुण परब्रह्म की उपासना कर रहे थे, यानी कि निराकार स्वरूप की उपासना कर रहे थे, उन्होंने उन मंत्रों को देखा। इसी वजह से अरुण जी, हम कभी भी ऋषि मुनियों को मंत्र के सर्जक नहीं मानते, रचयिता नहीं मानते। ऋषि मुनि हमेशा से ही मंत्र दृष्टा थे। दृष्टा यानी जिन्होंने मंत्रों को देखा। जैसे कि ऋषि विश्वामित्र है, वो गायत्री मंत्र के मंत्र दृष्टा है। ऋषि कंकोल जो है वो भगवान उच्छिष्ट गणपति का जो नवार्ण मंत्र है उनके वो मंत्र दृष्टा है।
तो ऐसे ही हम अलग अलग मंत्र जो है वो महादेव के माध्यम से प्राप्त हुए और इसी वजह से महादेव को आदि गुरु की संज्ञा दी गई। आदि गुरु यानी जिन्होंने सबसे पहले मंत्र हमें दिए और उन्हीं मंत्रों को लेकर बाद में जिन्हें आज हम सप्तऋषि मानते हैं, जो हमारे गोत्र ऋषि होते हैं, कश्यप, वशिष्ठ, भारद्वाज, ऋषि अत्रि, ये सभी ऋषि मुनि उन मंत्रों को लेकर हमारे भूलोक पर आए और यहाँ पे मंत्रों का प्रचार हुआ। और तब जाकर हमें मंत्र का पूरा जो शास्त्र है वो प्राप्त हुआ, चाहे वो तांत्रिक मंत्र हो या फिर वैदिक मंत्र हो। ये सभी मंत्र के सबसे पहले जो रचयिता थे वो स्वयं महादेव ही थे। और इसी वजह से शास्त्रों में मंत्रों को शब्द ब्रह्म की उपमा दी गई है, संज्ञा दी गई है, नाद ब्रह्म, और वही है मंत्र। तो लोग जब मंत्र की बात करते हैं ना, तब हम ये बताना भूल जाते हैं कहीं ना कहीं कि मंत्र का प्रादुर्भाव कोई शास्त्र से नहीं हुआ, कोई ऋषि मुनि से नहीं हुआ, बेसिकली वो महादेव से हुआ और फिर उसको शास्त्र में ढाला गया।
पराग जी, आपने हमें ये बताया कि मंत्र कहाँ से आए। बेसिकली महादेव ने सारे मंत्र हम लोगों को दिए, एक बार महातांडव में, एक बार महाआनंद में, तो चौदह करोड़ के मंत्र हमारे पास हैं। हम जितने भी मंत्र सुनते हैं ए टू जेड, चाहे वो गायत्री मंत्र हो हमारा या किसी ग्रह का बीज मंत्र हो, सब वहीं से आया। आ, क्या कुछ ऐसे मंत्र होते हैं जिनसे इंसान का पर्सनल कोई फ़ायदा हो जाए? जैसे किसी को कंसंट्रेशन बढ़ाना हो, फोकस बढ़ाना हो, या फिर किसी को पढ़ाई में मन नहीं लगता, पढ़ाई करने में मन लग जाए, व्यापार वृद्धि मंत्र, तो क्या ये सच है और इनके फ़ायदे होते हैं? ये एक मेरा क्वेश्चन है। दूसरा मेरा आपसे मंत्र के, के प्रकार, जैसे कुछ हमारे वैदिक मंत्र हैं, साबण मंत्र भी होते हैं और कुछ तांत्रिक मंत्र भी होते हैं, तो हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए?
ओके, सो सात करोड़ मंत्र जो हमें प्राप्त हुए तांडव के दौरान, वहाँ पे महादेव ने हमें वैदिक मंत्र, तांत्रिक मंत्र दिए। फिर एक समय ऐसा आया जहाँ पे कलयुग शुरू होने वाला था और एक साधक थे, उपासक थे, जो महादेव की साधना कर रहे थे महामृत्युंजय मंत्र का जाप करके, जो ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमेव बंधनान मृत्युर्मुक्षे मामृतात्, ये मंत्र का जाप कर रहे थे। और काफ़ी सालों से उनकी साधना जो है वो चल रही थी। महादेवी और महादेव दोनों विचरण के लिए, लिए निकले थे। उन्होंने देखा कि ये जो साधक है वो कई सालों से साधना कर रहा है। तो महादेवी तो माँ है, उनको दया आ गई अपने बेटे के ऊपर कि उन्होंने महादेव से विनती की कि महादेव, ये मेरा बच्चा कितने सालों से, मेरा जो, मेरी जो संतान है वो कितने वर्षों से आपकी उपासना कर रहा है, आप फिर भी इनको दर्शन देने के लिए क्यों नहीं जा रहे हैं? महादेव ने उनको कहा कि ये साधना तो मेरी कर रहा है, लेकिन जो मंत्र का उच्चारण ये कर रहे हैं उस मंत्र के उच्चारण में एक छोटी सी क्षति है, जहाँ पे वो अपने आत्मा के अमरत्व की मांग नहीं कर रहे हैं, क्योंकि महामृत्युंजय मंत्र जो है वो आत्मा की अमरत्व के लिए उसका जो एक प्रभाव रहता है, आत्मा को चिरकालीन बनाने के लिए, उसको आध्यात्मिक उन्नति के पथ पर ले जाने के लिए उस हेतु के साथ उपयोग में लिया जाता है। तो महादेव ने कहा कि सिर्फ एक छोटे से वर्ण की गलती की वजह से, एक छोटी सी चूक की वजह से ये साधक मेरी कृपा जो है वो प्राप्त नहीं कर सकेगा, गलत उच्चारण कर रहा है।
गलत उच्चारण कर रहा है।
तो महादेवी ने कहा कि महादेव आप इतने कठोर कैसे हो सकते हैं, इतने निष्ठुर कैसे हो सकते हैं आप? कई करोड़ों बच्चे मेरे ऐसे हैं, कई संतान मेरी ऐसी हैं जो जाने अनजाने में भूल कर रही होगी, गलतियाँ कर रही होंगी, लेकिन क्या इसका अर्थ ये हुआ कि उनको फल ही नहीं प्राप्त होगा? और उस वक्त पे महादेव ने कहा कि महादेवी समय आ चुका है जब हम कलयुग को शाबर मंत्र दें। उस समय पे महादेव ने जो हमारे वैदिक मंत्र थे, जो हमारे सारे अलग-अलग प्रकार के तांत्रिक मंत्र थे, उनमें से बहुत सारे मंत्रों को कीलित कर दिया। कीलित करना यानी लॉक करना।
ओके।
तो उसे अनलॉक करने के लिए यानी कि निष्किलित करने के लिए शाप विमोचन की प्रक्रिया दी गई। जैसे कि आपको सबको पता है कि गायत्री मंत्र की अगर साधना करनी है, विधिवत साधना, तो उसके लिए गायत्री मंत्र को सबसे पहले शाप विमोचन विधि से हमें गुजरना होता है, जहाँ पे हमें अलग-अलग ऋषियों ऋषि मुनियों के द्वारा जो लॉक लगाया गया है गायत्री मंत्र के ऊपर, उसे अनलॉक करना पड़ता है।
ये लॉक इसलिए लगाया गया है क्योंकि ये बहुत पावरफुल मंत्र है, हर कोई नहीं कर सकता।
बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि जैसे अगर आ, किसी इंसान के हाथ में न्यूक्लियर बॉम्ब आ जाए तो क्या होगा?
ओके। उसको पासवर्ड चाहिए फिर।
बिल्कुल, वो पासवर्ड
वो पासवर्ड प- पाने के लिए उसे पावरफुल बनना पड़ेगा। ओके।
हंड्रेड परसेंट। तो Mantra is like a nuclear bomb. आप उसका उपयोग किस इंटेंशन के साथ कर रहे हैं ना, वो ज़्यादा मैटर करता है। आ, हमारी बात हो रही थी कि मंत्र का दुरुपयोग बहुत बार होता है। तो जो नेगेटिव ऊर्जा की हम बात करते हैं ना कि ये गलत चीज़ों के लिए उपयोग में लिया जाता है या इसकी कोई एक इमेज जो रेपुटेशन है वो गलत हो चुकी, चाहे तंत्र की बात करें, शाबर मंत्र की बात करें, उस समय पर हमें ये याद रखना बहुत ज़रूरी है कि मंत्र या फिर कोई भी विधि विधान कभी नकारात्मक होते ही नहीं। किस उद्देश्य के साथ उसका उपयोग किया जा रहा है वही ज़्यादा मैटर करता है। जैसे कि न्यूक्लियर एनर्जी नकारात्मक नहीं है, उसका उपयोग इलेक्ट्रिसिटी लाने में भी किया जा सकता है और न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के लिए भी किया जा सकता है। ये इंसान के ऊपर डिपेंड करता है कि वो उसे कैसे यूज़ करना चाहता है।
मंत्र मतलब वो प्योर है, उनके अंदर एनर्जी है, आप उसे यूज़ कैसे करो, यानी जो साधक है उनकी इंटेंशन में अच्छा या बुरा होता है।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ये इंटेंशन के ऊपर ही सारी चीज़ें बेस्ड होती है। आपका हेतु क्या है, आपका उद्देश्य क्या है। तो उस समय पे महादेव ने शाबर मंत्र हमें दिए, क्योंकि जो मंत्र को लॉक कर दिया था उससे अनलॉक करने की मेथड कम लोगों के पास थी, और वो जो ज्ञान था वो जो सिद्ध गुरु थे उस समय पर उनको प्रदान किया गया, ताकि ये जो ऊर्जा है, पावरफुल ऊर्जा है, उनको एक वास्तविक गुरु शिष्य संप्रदाय के माध्यम से ही आगे पहुंचाया जा सके। लेकिन शाबर मंत्र इसलिए दिए गए क्योंकि it is like OTP, one time password. जो भी इंसान अपने जीवन में अपनी मटेरियल डिज़ायर, ज़्यादातर जो होता है शाबर मंत्र का उपयोग वो मटेरियल डिज़ायर यानी कि भौतिक सुख सुविधा की पूर्णाहुति के लिए ही उसे उपयोग में लिया जाता है। तो शाबर मंत्र को इसलिए लाया गया क्योंकि जो भी इंसान, जो भी मनुष्य अपने जीवन में असुविधा या फिर जो भी दुख या फिर पीड़ा है उससे पीड़ित है, तो उससे बाहर निकलने के लिए उसे एक टेम्पररी पासवर्ड मिल जाए, टेम्पररी प्रयोग मिल जाए, और इसी वजह से शाबर मंत्र दिए गए। और शाबर मंत्र का विधान ही यही रहता है अरुण जी कि आप अगर आपने किसी एक गुरु के पास से शाबर मंत्र लिया है तो उसे एक निश्चित संख्या में जाप करना होता है। उसके ना कोई विधि विधान रहते हैं, जैसे कि हमारे वैदिक मंत्र या फिर तांत्रिक मंत्र जो रहते हैं उसे जागृत करने के लिए अलग-अलग प्रकार के स्टेप्स होते हैं। राइट फ्रॉम द बिगिनिंग, शुद्धिकरण, पवित्रीकरण, आचमन, हस्त प्रक्षालन, फिर दीप प्रागट्य, स्वस्ति वांचन, पृथ्वी पूजा, न्यास, मुद्रा विनियोग, पूर्व मुद्रा, उत्तर मुद्रा, मूल मंत्र जप, तर्पण, मार्जन, यज्ञ, पूर्णाहुति, ये अलग-अलग प्रकार के स्टेप्स होते हैं। लेकिन शाबर मंत्र में ऐसे एक भी स्टेप नहीं होते। उसे आप सिर्फ एक स्थान पर बैठकर जो आपके गुरु के पास से विधि विधान आपको प्राप्त हुए हैं, जो सूचना आपको प्राप्त हुई है, उसे फॉलो करके आप उस मंत्र को जागृत कर सकते हैं और उसे अपने जीवन में उपयोग में ला सकते हैं।
जो हमारे मंत्र हैं, आपने बताया कई सारे स्टेप होते हैं उसे जागृत करने के, तो इस पे तो मैं रोशनी आपसे डलवाऊंगा ताकि अगर जैसे ऑडियंस में कोई करना चाहे कोई मंत्र को तो वो कर सके। हम लास्ट में आपसे फिर से पूछेंगे। कोई सावण मंत्र आप बोल के बता सकते हो ताकि लोगों को डिफरेंस समझ में आ जाए कि उनके प्रोनाउंसिएशन में क्या डिफरेंस। जैसे ओम नमः शिवाय, हम आमतौर पे ओम रहते हैं, नमः या संस्कृत रहती है, सावण मंत्र में हिंदी रहती है। सो एक कोई मंत्र जो आपको याद हो जो आप बता दो कि ताकि ऑडियंस को समझ में आ जाए कि कैसे डिफरेंट है।
श्री गुरु चरण सरोज रज निज मन मुकुरु सुधारी, वरनौ रघुबल बिमल जसु जोदायक फलचारी।
हम्म। तो हनुमान चालीसा,
हनुमान चालीसा शाबर मंत्र है, बजरंग बाण शाबर मंत्र है। आप अपने जीवन में रोज़मर्रा के जीवन में आप इसका उपयोग करते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता।
हम्म, तभी हनुमान चालीसा इतनी पावरफुल हो जाती है लोगों के लिए।
बिल्कुल बिल्कुल। और इसी वजह से जिनको भी एक मेंटल बूस्टअप चाहिए होता है, जो ये जो ये भ्रमणा में रहते हैं कि कोई नेगेटिव एंटिटीज़ हैं या फिर ये है वो है कुछ भी, ये भ्रम में रहते हैं जो लोग, उनको अपने मन को साबुत करने के लिए हनुमान चालीसा आदिकाल से जो है वो आदिकाल से यानी चार सौ साल पहले जो हमारे ऋषि जो थे गोस्वामी तुलसीदास जी, जिन्होंने हनुमान चालीसा लिखी, तब से लेकर आज तक हमें ये प्रयोग जो है वो बताया जाता है, इंक्लूडिंग बजरंग बाण।
ओके। अ, आपने कहा था शाबर मंत्र के लिए गुरु से आता है, गुरु का होना ज़रूरी, पर हनुमान चालीसा तो बच्चे भी पढ़ रहे हैं।
बिल्कुल, क्योंकि Hanuman Chalisa is like encyclopedia, एक ओपन ग्रंथ जिसे खोलने के लिए कोई ताला या चाबी की ज़रूरत नहीं रहती।
हम्म। ओके।
ज़्यादातर शाबर मंत्र का आपको कोई शास्त्र प्राप्त नहीं होगा।
हम्म।
शाबर मंत्र को एक शास्त्र में लिखे नहीं गए। जैसे कि हमारे पास वेद है ना, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, हमारे पास पुराण है, उपनिषद है, हमारे पास तीन तांत्रिक ग्रंथ हैं जो है रुद्रयामल तंत्र, महानिर्वाण तंत्र और तंत्र राज तंत्र। ये तीन तांत्रिक ग्रंथ हमारे पास है जो स्वयं महादेव ने हमें दिए थे। लेकिन शाबर मंत्र का कोई शास्त्र या फिर कोई ग्रंथ है नहीं, और उसे इसलिए नहीं लाया गया क्योंकि महादेव यही चाहते थे कि गुरु और शिष्य की परंपरा में वो आगे उतरें और फिर जाके सिद्ध हो। आज की तारीख में ये बात अलग है कि आपको बहुत सारी किताबें मिल जाएंगी, लेकिन कोई किताब मूल शास्त्र नहीं है। तो हिताव यही रहता है कि जब आप शाबर मंत्र या तो किसी गुरु के पास से प्राप्त हो, या तो फिर आपके घर परिवार में, आपके लीनिएज में, आपके परिवार में, आपके खानदान में कोई सदस्य जिन्होंने बहुत समय से शाबर मंत्र का प्रयोग किया हो, वहाँ से आपको प्राप्त हो फिर। क्योंकि शाबर मंत्र के प्रभाव से परिचित होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप कोई भी मंत्र उठाकर उसका जाप शुरू कर देंगे, आपको पता नहीं है ना क्या होने वाला है, कैसे होने वाला है चीज़ें। तो आप एक रॉ एनर्जी को ऐसे यूज़ नहीं कर सकते। तो इसी वजह से आपने जो प्रश्न पूछा कि बहुत सारे शाबर मंत्र ऐसे हैं, प्रयोग ऐसे हैं जो ओपन में हैं, यानी पब्लिक में हैं। हनुमान चालीसा, बजरंग बाण, ये बहुत पावरफुल प्रयोग है जो ओपनली इसका आप चांट कर सकते हैं, उच्चारण कर सकते हैं, इसका कोई भी दुष्प्रभाव नहीं होता। लेकिन दूसरे जो भी प्रयोग हैं, दूसरे जो भी मंत्र हैं, उसके लिए बेनिफिशियल रही यही रहेगा कि आपको किसी गुरु के पास से प्राप्त
मान लीजिए जैसे पराग जी कोई गुरु न- नहीं मिलते आजकल बड़े ईजिली। सो अब मेरी मन की रुचि है ये, ठीक है, आप समझे तो बताइएगा, नहीं तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं। जो ऑडियंस देख रही, कुछ एक ऐसे मंत्र जो आप बता दो, जैसे मनी के लिए ये है, या व्यवसाय को बढ़ाने के लिए ये है, या शादी के लिए ये है, या एजुकेशन के लिए, ऐसा कोई मंत्र, शाबर मंत्र।
हो। ओके, शाबर मंत्र तो मैं नहीं कह सकूँगा, लेकिन जो साधना है मूल, वो मैं आपको बता सकता हूँ।
और ये साधना ऐसी नहीं है कि आपको सिर्फ संपत्ति, धन धान्य, सुख सुविधा यही सारी चीज़ देगी, आपको आध्यात्मिक उन्नति भी देगी। जो मेरे गुरु हैं ओम स्वामी, उन्होंने एक बहुत ही सुंदर पुस्तक, आप उसे शास्त्र कह सकते हैं, जिसका नाम है the ancient science of Mantra. उसमें तीन साधना दी हैं। सबसे पहली साधना गणपति की, उसके बाद गायत्री, उसके बाद गुरु साधना, और उसके बाद चौथी साधना है श्री सुक्तम साधना। श्री सुक्तम का प्रयोग हम महालक्ष्मी की कृपा प्राप्त करने के लिए करते हैं, लेकिन ये अर्ध सत्य, आधा सत्य माना जाएगा, क्योंकि Shri Suktam is one of the most prominent प्रयोग। एक ऐसी साधना है जो साधना आपको, अगर आप श्री विद्या पथ पर आगे बढ़ रहे हैं, श्री विद्या साधना में आगे बढ़ रहे हैं, तो आपको वो करना अति आवश्यक है।
आपने श्री विद्या साधना बोल दी, अब समझ में नहीं आएगा कईयों को, तो आप थोड़ा सा एक्सप्लेन करिए क्या है ये।
ओके, जो हमारी दस महाविद्या हैं, काली, तारा, महात्रिपुर सुंदरी, छिन्नमस्ता, बगलामुखी, त्रिपुर भैरवी, मातंगी वगैरह वगैरह, ये दस महाविद्याओं में से जो तीसरी महाविद्या है वो है महात्रिपुर सुंदरी, जिसे शास्त्रों में षोडशी भी कहा गया है और ललिता महात्रिपुर सुंदरी भी कहा गया है। तो I was reading a wonderful book जिसका नाम था दस महाविद्या तंत्र महाशास्त्र, रिटन बाय तंत्राचार्य पंडित राजेश दीक्षित जी।
हम्म।
उसमें ये बात मैंने पढ़ी थी कि सबसे पहली महाविद्या जो थी वो महात्रिपुर सुंदरी थी। उसके बाद दो विद्याओं का प्रागट्य हुआ जो थी काली और तारा। उसके बाद बाकी की महाविद्याओं का प्रागट्य हुआ। तो मूल जो तीन महाविद्या हैं वो महात्रिपुर सुंदरी, काली और तारा ही है। उसके बाद अलग अलग महाविद्याओं का प्रागट्य हुआ। तो जो षोडशी है, यानी कि जो महात्रिपुर सुंदरी माँ है, उनकी जो सर्वोच्च Tantra Sadhna है वो है श्री विद्या साधना।
हम्म।
जो भी साधक Tantra Sadhna के मार्ग पर आगे बढ़ रहे हैं, खास करके शाक्त तंत्र में पांच प्रकार के तंत्र हैं, शाक्त तंत्र, शैव तंत्र, वैष्णव तंत्र, गाणपत्य तंत्र और सौर तंत्र।
इसमें कोई डिफरेंस?
हाँ, शाक्त तंत्र में देवी यानी कि जो फेमिनाइन एनर्जी रहती है उनको इन्वोक किया जाता है। शैव में महादेव की एनर्जी को, वैष्णव में भगवान विष्णु की और उनके अलग अलग स्वरूपों की एनर्जी को इन्वोक किया जाता है। सौर तंत्र में जो आप सूर्य के अलग अलग प्रयोग हैं, जैसे कि कार्तिक सूर्य साधना की जाती है या फिर सूर्य नमस्कार जो है वो सौर तंत्र का एक पार्ट है, प्रोमिनेंट पार्ट। और उसके बाद गाणपत्य तंत्र जहाँ पे भगवान गणपति की अलग अलग साधना की जाती है। तो ये मूल तंत्र के पांच प्रकार थे। तो उसमें से शाक्त तंत्र में जो साधना कर रहे हैं उनके लिए ये एक गोल रहता है श्री विद्या साधना, एक सर्वोच्च कोटि की, उच्च कोटि की साधना जो ब्रह्मांडीय ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए, उनको जागृत करने के लिए, स्वयं महादेवी को अपने देह में विराजमान करने के लिए, विद्यमान करने के लिए वो साधना की जाती है और वो है श्री विद्या साधना।
ठीक है।
श्री विद्या साधना मतलब it is a highest form of sadhana, पर आप धीरे धीरे शुरू करके वहाँ पे आपका पहुँचने का गोल होता है, ठीक है।
बिल्कुल। बिल्कुल, मेरा मैं यही बात कह रहा था कि ये जो मैं बात कर रहा था एंशिएंट साइंस ऑफ Mantra की, उसमें पहले तीन साधना दी गई हैं। कोई भी व्यक्ति, कोई भी साधक, देखिए सबसे पहले गणपति की साधना करना क्यों आवश्यक है, क्योंकि गणपति जो है वो मूलाधार चक्र के, हमारा जो रूट चक्र है उसके देवता हैं, और हमारा मूलाधार चक्र ही हमारे मटेरियल डिज़ायर के साथ कनेक्टेड है। मटेरियल डिज़ायर यानी मुझे पैसा मिल जाए, मुझे ये सुख सुविधा प्राप्त हो जाए, मुझे ये सामाजिक जो स्टेटस हमारा रहता है समाज का, सोशल स्टेटस प्राप्त हो जाए, मैं ये बन जाऊँ, मैं वो बन जाऊँ, ये जो इच्छाएं रहती हैं हमारे मन में, उसके जो देवता है मूलाधार चक्र के, वो गणपति हैं। कोई भी साधक अगर भगवान गणपति की साधना से अपनी आध्यात्मिक यात्रा की शुरुआत कर रहा है तो सबसे पहले ये सुनिश्चित है कि उसे अपने जीवन में भोग और ऐश्वर्य प्राप्त होंगे ही होंगे, क्योंकि गणपति ही बुद्धि और रिद्धि के देवता हैं, यानी कि इंटेलेक्चुअलिटी और वेल्थ, रिद्धि सिद्धि, रिद्धि बुद्धि दोनों नाम हैं।
रिद्धि सिद्धि,
तो आ, बहुत ही सुंदर एक श्लोक आता है ललिता सहस्त्र नाम में, महाभोगा महेश्वर्या महावीर्या महाबला महाबुद्धि ही महासिद्धि ही महायोगेश्वरेश्वरी। जब भी कोई साधक साधना के पथ पर शुरुआत करता है चलने की, उस समय पर प्रत्येक साधक को सबसे पहले भोग और ऐश्वर्य ही प्राप्त होते हैं, क्योंकि एक व्यक्ति उत्तम साधक तभी बन सकता है जब वो तृप्त हो, जब वो सेटिस्फाइड हो अपने जीवन से। तब तक तो वो उलझा रहेगा ना कि मुझे ये प्राप्त करना है, मुझे वो प्राप्त करना है। जब उसे सारी चीज़ों की प्राप्ति हो जाएगी, उसके बाद उसे सिर्फ और सिर्फ ईश्वर की ही कामना रहती है।
यही रीज़न होता है कि जो लोग पैसा खूब कमा लेते हैं फिर वो बाबा बन जाते हैं, साधु बन जाते हैं, इस्कॉन में चले जाते हैं, क्योंकि वो तृप्त हो गए हैं, उन्हें सब कुछ मिल गया है।
बिल्कुल बिल्कुल, और तृप्त हो गए हैं। और आ, यही रीज़न था जो मेरे जीवन में पंद्रह साल तक गुरु नहीं थे, और 2021 में मेरे जीवन में ओम स्वामी आए। और जब मैंने उनकी जीवनी पढ़ी, जब मैंने उनके संस्मरण पढ़े, इफ़ ट्रूथ बी टोल्ड, उसमें आ, मुझे पता चला कि ही वॉज अ मिलियनर। वे ऑस्ट्रेलिया थे, कनाडा, यूएस, यूके, वहाँ पे उन्होंने अपना पूरा बिजनेस का एम्पायर खड़ा किया था। और इतना बड़ा एम्पायर खड़ा करने के बाद, इतनी संपत्ति, इतना धन धान्य इकट्ठा करने के बाद उनको ये प्रतीत हुआ, क्योंकि उनकी जो साधना थी वो बचपन से चल रही थी, आठ नौ साल की उम्र से, और तीस साल की उम्र में उन्होंने ये सारी कुछ चीज़ें हैं वो छोड़कर उन्होंने एक मेल लिख दिया, सिर्फ ईमेल, कि अब मैं ये चीज़ें छोड़कर मैं अपनी माँ को खोजने के लिए, देवी माँ की साधना करने के लिए मैं जा रहा हूँ और मुझे कुछ नहीं चाहिए अभी। तो ये सबसे बड़ा उदाहरण है हमारे पास कि जब एक इंसान के पास, एक साधक के पास सब कुछ आ जाता है ना, उस समय पर एक ही चीज़ की कामना बाकी रहती है, वो है आदि पराशक्ति, देवता, जो भी आप नाम दे ले उसे, भगवान, ईश्वर, जो कोई भी नाम।
तो पराग जी हम बात कर रहे थे साधना के तीन स्टेप हैं, गणपति, गायत्री और गुरु। गणपति से आपको शुरुआत करनी पड़ेगी। आप किसी भी मंत्र को अगर जागृत कर रहे हैं, जो खास मंत्र है आपके लिए, तो गणपति की शुरुआत इसलिए करनी क्योंकि वो मूलाधार है। और जब गणपति की शुरुआत आप करोगे, ये साधना करोगे, तो इसमें अमूमन छः सात महीने का टाइम लगेगा।
बिल्कुल, डिपेंड करता है कि आप कौन से मंत्र को इन्वोक कर रहे हैं।
ओके। अच्छा, यहाँ पे एक क्वेश्चन आता मन में आएगा ऑडियंस के कि कौन सा मंत्र हमारे लिए, ये कैसे चूज करें हम?
ओके, जो साधक रहते हैं, जो साधना के पथ पर आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके मन में एक प्रश्न प्रोमिनेंट रहता है कि हमारे इष्ट कौन से हैं, हमारे हमें कौन से मंत्र का जाप करना चाहिए। तो उसके लिए आपको ये दो साधना करनी अनिवार्य है। कारण ये है कि जब तक आप गणपति और गायत्री की साधना नहीं करते, अगर आपको अपने इष्ट मालूम नहीं है, पता नहीं है, तो इष्ट की प्राप्ति करने के लिए ही ये दो साधना की जाती है।
ओके, तो ये साधना स्पेसिफिक है, अलग है, आपको मंत्र मालूम हो या ना हो ये करना पड़ेगा।
बिल्कुल बिल्कुल, आप चाहे सिंपल श्री गणेशाय नमः जो नाम मंत्र है भगवान गणेश का, उसकी साधना करें, या फिर ओम वक्रतुंडाय हुम जो मंत्र एंशिएंट साइंस ऑफ मंत्र में विधि विधान के साथ दिया गया है कि उसको जागृत कैसे करना है, उसकी आप साधना करें।
हम्म हम्म।
गायत्री मंत्र सबको पता है।
वक्रतुंड महाकाय मंत्र भी इसी में आएगा।
वक्रतुंड महाकाय is like Ganpati का एक छोटा सा आवाहन मंत्र आप कह सकते हैं उनको बुलाने के लिए। लेकिन मंत्र जो रहता है, जो जिसे जागृत किया जाता है, ये एक काइंड ऑफ श्री गणेशाय नमः जो मंत्र है, आप वक्रतुंड महाकाय को एक श्लोक की कैटेगरी में रख सकते हैं। श्लोक और मंत्र दोनों अलग होते हैं।
हम्म हम्म।
तो स्वस्ति वांचन जो है वो बहुत सुंदर श्लोक है।
तो पराग जी, जितना मैं समझ पाया हूँ कि गणपति से आपको शुरुआत करनी पड़ेगी, जिसमें ओम श्री गणेशाय नमः एक मंत्र है। इसके अलावा और भी मंत्र होते हैं गणेश जी के।
बिल्कुल होते हैं। जो हम किताब की बात कर रहे हैं the ancient science of mantras, उसमें एक मंत्र दिया गया है ओम वक्रतुंडाय हुम।
हम्म।
इस मंत्र के पूर्ण विधि विधान के साथ आपको वहाँ पे साधना जो है वो प्राप्त होगी। जहाँ पे अलग अलग स्टेप्स होंगे, आपको उसके टोटल जो मान लीजिए आपने चालीस दिन की साधना करने का निर्णय लिया, तो इस एक मंत्र का जो मैंने उच्चारण किया, जिस मंत्र का प्रतिदिन आपको तीस माला जो है वो करनी होती है और सवा लाख जो है उसका जागृत होने का एक नंबर दिया गया है कि सवा लाख बार उसका उच्चारण जो है वो करना होता है।
ओके। हम्म। आप दस माला करना चाहो दिन में तो दस भी कर सकते हो, दिन बढ़ जाएंगे आपके।
हाँ, तो तो मान लीजिए बिल्कुल, तो दिन बढ़ जाएंगे। अगर आप मान लीजिए दस माला कर रहे हैं तो सवा लाख को जागृत करने में एक सौ पच्चीस दिन आपको लग सकते हैं।
हम्म। ओके, ठीक है, डन। यहाँ पे गणपति साधना हमारी पूरी हो गई। उसके बाद हम नेक्स्ट आते हैं गायत्री साधना पे। उसमें क्या करना होता है?
गायत्री साधना में जो सवितुर गायत्री मंत्र है, ओम भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्।
गायत्री मंत्र ये जो है उसे जागृत करने के लिए बहुत सारे अलग अलग स्टेप्स हैं। एक शाप विमोचन के साथ, विधि के साथ जागृत किया जाता है, जहाँ पे जो भी हमारे ऋषि मुनि हैं उन्होंने इस मंत्र के ऊपर लॉक लगाया हुआ है, उसे अनलॉक करने का मंत्र पहले उच्चारण किया जाता है उसका। और बाद में मान लीजिए अगर वो आपके लिए बहुत लंबी विधि हो रही है तो इसी पुस्तक के अंदर शाप विमोचन के बगैर भी आप इस मंत्र को कैसे जागृत कर सकते हैं उसका विधि विधान दिया गया है।
हम्म हम्म।
तो गायत्री मंत्र को जागृत करने के लिए मिनिमम रिक्वायरमेंट सवा लाख जो है वो है। सवा लाख के बाद बारह लाख भी जाप होते हैं, चौबीस लाख भी होता है और महापुरुष चरण बत्तीस लाख का भी होता है। तो आ, कोई भी साधक जिनके मान लीजिए आध्यात्मिक पथ पर आगे बढ़ना चाहते हैं, अगर वो गायत्री देवी यानी जो वेद माता गायत्री हैं उनके ऊपर सिर्फ उनकी ही साधना करना चाहते हैं तो वो बत्तीस लाख का महाअनुष्ठान जो रहता है वो भी कर सकते हैं।
ओके।
और सिर्फ जो आगे बढ़ना चाहते हैं, जो अपने इष्ट की ओर आगे बढ़ना चाहते हैं, जो ये चाहते हैं कि मुझे मेरे इष्ट चाहे कृष्ण हो, राम हो, महादेव हो, भगवान विष्णु हो, उनकी प्राप्ति हो, तो वो साधक ये दो साधना करने के बाद अपने इष्ट की प्राप्ति जो है वो कर सकते हैं। तो
उसके बाद थर्ड स्टेप में आपको एक गुरु की ज़रूरत पड़ेगी।
नहीं, वहाँ पे भी आपको गुरु की आवश्यकता नहीं है। देखिए आज की तारीख में एक योग्य गुरु की खोज करना बहुत कठिन है और बहुत ही कमर्शलाइज्ड युग है आज का। तो आपको एक ऐसा गुरु प्राप्त हो जो मंत्र साधना के मार्ग पर आपकी आध्यात्मिक उन्नति सुनिश्चित कर पाए, ये बहुत कठिन है। इसके लिए शास्त्रों में ये कहा गया है कि जो हमने एक शुरुआत में कथा सुनाई, महादेव को आदि गुरु कहा गया है। जब एक साधक अपने अंतरात्मा में विराजमान आदि गुरु को, महादेव को जागृत कर लेता है, उस वक्त पे उनके गुरु जो है वो उनकी अंतरात्मा ही हो जाती है। इसी वजह से जिनके पास गुरु नहीं है उन्हें कहीं भटकने जाने की ज़रूरत नहीं है। उन्हें सिर्फ और सिर्फ गुरु जो मंत्र है, जो इसी पुस्तक में दिया गया है, ओम गम गुरवे नमः, ये मंत्र का पूर्ण अनुष्ठान जो है, पूर्ण साधना, साधना अनुष्ठान पुरस्चरण तीनों एक ही वर्ड है। तो ये जो साधना है वो करनी होती है ताकि आगे बढ़ने के लिए, आध्यात्मिक मार्ग में उन्नति पाने के लिए उनको एक दिशा प्राप्त हो जाए, जो दिशा उन्हें आदि गुरु स्वयं महादेव ही प्राप्त करा सकते हैं, अगर उनके फिजिकल फॉर्म में गुरु नहीं है तो। तो ये तीन साधना करनी आपके लिए बहुत आवश्यक है। अगर आपके जीवन में एक ऑलरेडी गुरु हैं जो आपको मंत्र साधना के मार्ग पर लेके जा रहे हैं, तो फिर गुरु साधना आपके लिए ऑप्शनल बन जाती है, एक वैकल्पिक साधना बन जाती है।
तो ये तीन साधना करने के बाद आपको अपने इष्ट की प्राप्ति होती है, जहाँ पे आ, मुझे महादेव की आराधना करनी है आगे के जीवन में, चाहे मुझे महादेवी की तंत्र उपासना करनी है या क्या करना है, कौन से स्वरूप को मुझे आराधना है, पूजना है, उसकी क्लैरिटी ये तीन स्टेप के बाद प्राप्त खुद ब खुद।
खुद ब खुद हो जाता है ये?
क्योंकि अगर आप सिंसेरिटी के साथ ये साधना कर रहे हैं ना, तो स्वयं माँ गायत्री ही, वेद माता गायत्री ही आपका मार्ग जो है वो प्रशस्त कर देंगी। That is for sure, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि वेद माता है वो। वेद माता यानी हमारे जो चार वेद हैं, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद, वहाँ पे जो मंत्र प्राप्त हुए हैं हमें, चाहे वो स्वस्ति वांचन की बात हो या फिर कोई भी एक्स वाई जेड मंत्र श्लोक की बात हो, उनकी जननी जो है, वेद माता जो है वो गायत्री है। तो जैसे हम एक लेखक को, एक राइटर को रॉयल्टी देते हैं ना, वैसे ही कोई भी मंत्र का अनुष्ठान करने से पहले, कोई भी मंत्र की उनका उपयोग करने से पहले, साधना करने से पहले वेद माता गायत्री को इन्वोक करना बहुत ज़रूरी है।
तो हमें कहीं हमारे ऑडियंस को ये तो समझ में आया कि हम कैसे शुरुआत कर सकते हैं अपनी जर्नी की। अब मैं थोड़ा बात करना चाहूँगा एक्सपीरियंस क्या-क्या होता है इस टाइम पे, आप कर चुके हैं तो आप ज़्यादा बेहतर समझाएंगे। जैसे कि गणपति साधना में हम मूलाधार को बेसिकली एक्टिवेट कर रहे हैं अपने। मूलाधार, अ, हमारे, अ, हमारे जननांगों के पीछे का चक्र होता है और बड़ी अच्छी कथा रामायण में है कि हनुमान जी की पूंछ में आग लगती है, ठीक है। तो ऐसे ही आग लग जाती है तन बदन में जब वो एक्टिवेट होता है, यानी भय लगता है, डर लगता है, इतना मैंने समझा और सुना भी है। क्या ये बात है कि जब आप ये गणपति साधना करना शुरू करेंगे तो आप बहुत डरेंगे, आपको ऐसी अनुभूतियाँ होंगी ताकि आप ये साधना बीच में छोड़ दें?
देखिए, ये पूर्ण सत्य नहीं है, क्योंकि कोई भी नई यात्रा, चाहे आप अपने पर्सनल लाइफ में शुरू करें, प्रोफेशनल लाइफ में शुरू करें, शुरुआत में आपको एक नर्वसनेस होती है। उस नर्वसनेस को आप भय का नाम नहीं दे सकते। तो गणपति साधना जब आप शुरू करेंगे, एक नई यात्रा होगी, आपको मन में ये हो सकता है कि मैं ठीक कर रहा हूँ, नहीं कर रहा हूँ, मंत्र जागृत हो रहा है, नहीं हो रहा, डाउट्स बहुत सारे क्लियर वो पैदा होंगे आपके मन में, लेकिन आपको चलते रहना है, रुकना नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म।
बाकी ये कहीं पे लिखा नहीं गया या फिर ये कहीं पे भी अनुभूति की बात भी नहीं है, ना तो मैंने इस चीज़ का अनुभव किया है कभी कि डर नहीं लगता।
ओके।
डर तभी लगता है जब आप कुछ गलत काम करते हो। तो अगर आपका इंटेंशन साधना करने के पीछे का कुछ अलग तरीके का है, आपका उद्देश्य ही कुछ अलग है, तो डर लग सकता है कि देवता नाराज़ हो जाएंगे, ये हो जाएगा, मैं मंत्र का या फिर उसकी एनर्जी का गलत इस्तेमाल, गलत उपयोग कर रहा हूँ। लेकिन अगर आप सत्य के मार्ग पर चल रहे हैं तो डरने की कोई बात नहीं। हाँ, यहाँ पे एक बात याद रखना बहुत ज़रूरी है, परीक्षा तो आएंगी।
हम्म।
क्योंकि मुझे याद है एक किस्सा, when I was doing my own sadhana, Ganpati sadhana, मैंने रात को संकल्प लिया और विधि ये ये रहती है कि जब आप आपकी साधना, आपका मंत्र जब शुरू होने वाला होता है जिस दिन से, उसके एक दिन पहले आपको वेदमाता गायत्री से परमिशन लेनी पड़ती है, आज्ञा लेनी पड़ती है। तो मैंने ऑलरेडी वो प्रक्रिया कर ली थी और दूसरे दिन से मेरी साधना जो है वो शुरू होने वाली थी। और उसी दिन सुबह अचानक मेरा जो बैक पेन था वो फिर से शुरू हो गया और मेरा दस साल से स्लिप डिस्क का एक इश्यू जो है वो चलता आ रहा है। लेकिन उस पर्टिकुलर परेशानी ने कभी मेरी साधना की यात्रा को रोका नहीं, क्योंकि मैंने अपने आप को कभी सीमित करके नहीं रखा। मैंने ये नहीं सोचा कि अरे मैं ज़मीन पर नहीं बैठ पा रहा हूँ, मैं क्या ही मंत्र सिद्ध कर पाऊँगा, अरे मैं यज्ञ जो है वो ज़मीन पर बैठकर नहीं कर पा रहा हूँ, मैं क्या ही देवता को प्रसन्न कर पाऊँगा। मेरा कर्म यही था अरुण जी कि मुझे साधना के मार्ग पर आगे बढ़ना है, चाहे मुझे देवता ने जो भी अवसर दिया है उस अवसर को उपयोग में लाना है, उसे यूटिलाइज करना है। और इसी हेतु के साथ मैं सालों से कुर्सी पर बैठकर ही साधना करता हूँ। मैं यज्ञ जो है वो भी आज की तारीख में कुर्सी पर बैठकर ही करता हूँ। जो चीज़ मैटर करती है ना, वो आपके भाव, आपकी श्रद्धा, आस्था, समर्पण, भक्ति, ये मैटर करता है कि आप कितनी ज़्यादा इंटेंसिटी के साथ, तीव्रता के साथ देवता को बुला रहे हैं, उनको आवाहन दे रहे हैं, उनको पुकार रहे हैं। तो जब ये अगस्त की बात है, जुलाई का एंड चल रहा था और मुझे अगस्त में कहीं ट्रैवल करना था 2023 में, इसी साल में, इसी वर्ष में। तो I was you know मेरा वो दिन शुरू हुआ और सुबह से मेरी ये हालत थी कि मैं बैठ नहीं पा रहा था। हालत इतनी ख़राब हो चुकी, जैसे जैसे दिन बीतता गया, मेरी मम्मी ने मुझसे पूछा कि पराख, आज आपकी रात में साधना शुरू होने वाली, क्योंकि मम्मी को पता था कि मैं रात को बैठने वाला था साधना के लिए। रात को मेरा यज्ञ, रा, रात को मंत्र जप रहता है और सुबह मैं यज्ञ करता हूँ। तो मैं बैठने वाला था रात को साधना के लिए और कंडीशन ऐसी थी कि मैं बेड पर से उठ तक नहीं पा रहा था, करवटें नहीं ले पा रहा था। और उस कंडीशन में मम्मी ने कहा कि आप कैसे कर पाएंगे, आप छोड़ दीजिए ये संकल्प। मैंने कहा मम्मी अब तो मैंने संकल्प ले लिया, अब चाहे कुछ भी हो जाए मैं ये करके रहूँगा, चाहे भगवान को जो परीक्षा लेनी हो ले ले, मेरे संकल्प की, मेरे एक दृढ़ निर्धार की परीक्षा, लेकिन मैं करके रहूँगा। और मैंने उस रात मैं बैठा साधना के लिए और जो वो साधना थी वो डेढ़ घंटे की थी और सुबह एक घंटे का यज्ञ।
तीन दिन तक मैंने बहुत ही ज़्यादा परेशानी भुगती। तीन दिन तक मैं सिर्फ और सिर्फ जैसे तैसे करके बैठ पा रहा था और बहुत ही ज़्यादा पेन के साथ मैं अपनी साधना कर रहा था। लेकिन मन में सिर्फ एक ही निश्चय था, एक ही निर्धार था कि चाहे कुछ भी हो जाए, साधना रोकनी नहीं है। और वो साधना जैसे जैसे आगे बढ़ती गई, चौथा दिन आया, पांचवा दिन आया, धीरे धीरे कोई दवाई के बिना, कोई भी चीज़ों के बिना मेरा दर्द जो था, जो पीड़ा थी, शारीरिक दर्द था, वो कम होता गया। और ये चीज़ें आपके साथ बहुत होगी, क्योंकि जब भी आप किसी ऊर्जा को जागृत करने की कोशिश करते हैं ना, वो ऊर्जा पहले आपकी ये परीक्षा लेगी कि ये अपने संकल्प पर टिक पाता है या नहीं टिक पाता। जब आप सीरियस होंगे उस वक्त की मैं बात कर रहा हूँ, ये नहीं कि हमने सिर्फ पाँच दिन या दस दिन जो है वो एक साधना कर ली, एक छोटी सी। जब आप इस मार्ग पर बहुत लंबे अरसे तक आगे बढ़ेंगे तब वो ऊर्जा आपका, आपके संकल्प की परीक्षा लेने के लिए ज़रूर प्रयास करेंगी। और वही समय ऐसा होगा जहाँ पे आपको डट के रहना है, आपको हारना बिल्कुल नहीं है। अगर उस वक्त पे आप किसी भ्रम में पड़ गए, किसी अंधश्रद्धा में पड़ गए कि मेरे ऊपर आ, कोई tantra vidya करी गई या फिर कोई काला जादू हुआ, मैं बैठ नहीं पा रहा, मैं अभी तक तो पाँच दिन पहले तो ठीक था, अचानक मैं कैसे बीमार हो गया। देखिए, ह्यूमन माइंड जो रहता है ना, वो सारी चीज़ों के बारे में सोचता रहता है। तो जब ऐसी कोई चीज़ें हमारे साथ होती है, हमारे दिमाग में पहली पहला ख्याल ये आता है कि अरे किसी की बुरी नज़र लग गई, ये हो गया, वो हो गया। लेकिन ऐसा होता कुछ नहीं है। 99% ऑफ केसेस में, पूरे दुनिया की बात कर रहा हूँ मैं, कोई काला जादू, कोई अभिचार क्रिया कुछ नहीं होता, मन का वहम ही होता है। लेकिन लोग सिर्फ और सिर्फ अपने स्वार्थ पूर्ति के लिए कुछ ना कुछ चीज़ें जो है वो क्रियाएं कराते रहते हैं और कुछ कुछ ना कुछ सॉल्यूशन देते रहते हैं कि आप, आपके ऊपर ये कराया गया, आपके ऊपर वो कराया गया है, आपके ऊपर मारण मोहन Vashikaran वगैरह वगैरह जो भी सारे टर्म्स है उसके इस्तेमाल करके बड़े बड़े भारे भरकम शब्दों का इस्तेमाल करके उन्हें डराया जाता है और फिर वो इंसान एक ऐसे लूप में फंस जाता है जहाँ से बाहर निकल पाना बहुत मुश्किल है।
Vashikaran का नाम लिया आपने। अ, अच्छा पहले मैं तो बताऊँ, आपने साधना को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा और जो करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। अब इसके बाद हम इस पे साबण मंत्र पे एक बार और बात करेंगे लास्ट में। अभी हम थोड़ा अपने टॉपिक्स पे आ जाते हैं। आपने काले जादू का नाम लिया, Vashikaran का नाम लिया। 99% केस में ये आपका मन का वहम होता है, बट जो 1% है, क्या ये सच में ऐसी प्रक्रियाएँ हैं कि हम किसी और को वश में कर लें, या हम किसी और को जैसे मारण क्रिया, किसी और को मार दें बैठकर, क्या ये पॉसिबल है तंत्र से?
देखिए, हम सब ने एक नाम सुना है, चाणक्य।
चाणक्य, ओके।
चाणक्य जो थे वो बहुत ही बड़े तंत्र उपासक थे और जो अभिचार क्रिया है, जो अच्छा, पहले ये क्लियर करना बहुत ज़रूरी है कि तंत्र और अभिचार क्रिया एक नहीं है, क्योंकि तंत्र के बारे में जो भी मिथ, जो भी सारी भ्रमणाएं आज के समाज में प्रवर्तमान हैं, हमें उसे पहले डिबंक करना पड़ेगा।
हम्म।
तंत्र का एक भाग, एक पार्ट अभिचार क्रिया, अभिचार क्रिया यानी मारण, मोहन, Vashikaran, स्तंभन, उच्चाटन, विद्वेषण। तो ये जो छह क्रिया, जो छह कर्म, जिसे षट कर्म बोला जाता है, वो तंत्र का एक भाग अवश्य है, लेकिन वही तंत्र नहीं है। तंत्र एक बहुत ही ज़्यादा विस्तृत टर्म है, जिसे किसी एक सीमा रेखा में बांधना पॉसिबल ही नहीं है। तो अभिचार क्रिया जो है वो उसका जो शास्त्र में जब लिखी गई थी, ये सारी चीज़ें जब प्रयोग लाए गए, वो इसी हेतु के साथ लाए गए थे कि एक तो आत्मसुरक्षा के लिए, एक लोक कल्याण के काम के लिए। देखिए, काफ़ी बार पहले के ज़माने में ये होता था, जो चाणक्य की हम बात कर रहे थे, चाणक्य के जो दुश्मन थे, उनके जो शत्रु थे, वो अपने राज्य को बचाए रखने के लिए बहुत सारी क्रियाओं का इस्तेमाल करते थे। उसमें से एक प्रयोग विषकन्या का भी था। विषकन्या यानी एक छोटी सी बच्ची को वो जन्म के टाइम से थोड़ा थोड़ा, यानी कि एक सुई के ऊपर जितना जहर आप देख पाए, लगा पाए, उतना जहर उस बच्ची को दिया जाता था और धीरे धीरे उसका डोसेज, उसकी जो मात्रा थी वो बढ़ाई जाती थी। एक समय ऐसा आता था जब वो बच्ची, जो लड़की होती थी, वो बड़ी हो जाती थी और उसके ऊपर कोई जहर असर ही नहीं करता था, क्योंकि उसे इतना जहर दे दिया जाता था कि वो विष कन्या बन जाती थी फिर। और उस विष कन्या का उपयोग दूसरे राजाओं को हराने के लिए किया जाता था। तो इसी प्रकार से अपने राज्य की रक्षा के लिए चाणक्य जो थे वो अभिचार क्रियाओं का उपयोग करते थे, चाहे वो मारण, मोहन, Vashikaran, स्तंभन, उच्चाटन, विद्वेषण, इन छह क्रियाओं में से कोई भी क्रियाओं की हम बात करें, उनका उपयोग चाणक्य के द्वारा किया जाता था। लेकिन समय के साथ ये हुआ अरुण जी कि हमने इन क्रियाओं का दुरुपयोग करना शुरू कर दिया। हमने फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास एक कथा आती है आदि शंकराचार्य जी की। आज से 1200 साल पहले सनातन धर्म के उत्थान के लिए जिन्होंने बहुत सुदीर्घ काम किया था, वो थे आदि शंकराचार्य जी। और आदि शंकराचार्य जी एक समय पे सिर्फ और सिर्फ शिव की सत्ता में ही भरोसा रखते थे कि शिव की जो सत्ता है वही सर्वोच्च है, बाकी सब सत्ताएं उनके आगे छोटी है। तो एक बार क्या हुआ कि किसी तांत्रिक जो शाक्त उपासक था, जो शाक्त तंत्र में आगे था, उन्होंने आदि शंकराचार्य जी के ऊपर मारण प्रयोग किया। एक कथा हमें ये प्राप्त होती है और उस प्रयोग के बाद आदि शंकराचार्य जी एकदम बिस्तर के ऊपर आ गए और वो ना उठ पा रहे थे, ना चल पा रहे थे, कुछ नहीं हो पा रहा था। वे गए थे कश्मीर शाक्त मत का खंडन करने के लिए। शाक्त मत यानी जो शक्ति के उपासक हैं, जो शक्ति में विश्वास रखते हैं, उनका जो मत रहता है, उनका जो विश्वास रहता है, उनका खंडन करने के लिए कि आप शक्ति में क्यों भरोसा रखते हैं, आप शैव मत में आ जाइए।
हम्म।
शाक्त मत का खंडन करने के लिए कश्मीर गए थे। उस वक्त उनके उनके ऊपर ये प्रयोग हुआ। जब ये प्रयोग हुआ उनके ऊपर, उस समय पे एक बुढ़िया उनके द्वार पर आई और शंकराचार्य जी के शिष्य बाहर आए। उन्होंने माँ से पूछा, वृद्धा से कि आपको क्या चाहिए? माँ ने कहा भिक्षान्न देही, मुझे भिक्षा चाहिए, लेकिन मैं भिक्षा आपके गुरुजी से ही लूँगी, आपसे नहीं लूँगी। तो शिष्य अंदर गए, गुरुजी से कहा कि एक वृद्धा आई है, माँ आई है, आपसे भिक्षा मांग रही है। तो शंकराचार्य ने शंकराचार्य जी ने कहा कि उनको जाकर कहिए कि मेरे जो गुरु हैं वो अपने बिस्तर पर से उठ नहीं पा रहे हैं, उनमें शक्ति नहीं बची। और शिष्य यही संदेशा लेकर बाहर आए। वृद्धा से कहा कि मेरे गुरु ने आपको ये संदेशा देने के लिए कहा है कि उनमें शक्ति नहीं बची। और वृद्धा ने एक मार्मिक स्मित देकर इतना ही कहा, जो गुरु शाक्त मत का खंडन करने के लिए कश्मीर आया है, आज वही ये कह रहा है कि मुझ में शक्ति नहीं बची, जाओ अपने गुरु को ये संदेशा देकर आओ। और उसी वक्त शंकराचार्य जी ने जब ये संदेशा सुना अपने शिष्य से, तो आदि शंकराचार्य जी भागते दौड़ते जो वृद्धा थी उनके चरणों में आकर गिर पड़े कि इतना बड़ा संदेश देने वाली आप स्वयं माँ आदि पराशक्ति ही हो सकती है, आप कोई सामान्य स्त्री नहीं हो सकती। और बाद में जो आदि शंकराचार्य जी ने चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम कहा था कि मैं ही शिव हूँ, वही आदि शंकराचार्य जी ने आगे जाकर हमें भवानी अष्टकम दिया। न तातो न माता न बंधुर्न दाता न पुत्रो न पुत्री न भृत्यो न भर्ता न जाया न विद्या न वृत्तिर्ममैव गतिस्त्वं गतिस्त्वं त्वमेका भवानी। हे माँ आदि भवानी, अब तू ही मेरी मति है, तू ही मेरी गति है। जो आदि शंकराचार्य जी एक समय पर ये कहते थे कि मैं ही शिव हूँ, चिदानंद रूपम शिवोहम शिवोहम, वही आगे जाकर ये कह रहे हैं गतिस्त्वम गतिस्त्वम त्वमेका भवानी। कितनी सुंदर बात है ये। और वही शंकराचार्य जी बाद में हमें एक जो बहुत ही सुंदर श्लोक मिलता है, कुपुत्रो जायत क्वचिदपि कुमाता न भवति, कि एक पुत्र जो है वो कुपुत्र हो सकता है लेकिन माता कभी कुमाता नहीं हो सकती। न मंत्रम न यंत्रम तदपि च न जाने स्तुति महो न चाहवानम ध्यानम तदपि च न जाने स्तुति कथा न जाने मुद्रास्ते तदपि च न जाने विलपनम परम जाने मातस्वदनुसरणम कलेश हरणम। यानी कि मुझे मंत्र नहीं आते, मुझे तंत्र नहीं आते, मुझे पूजा आराधना कैसे करनी है वो मुझे नहीं पता। माँ मुझे तो सिर्फ इतना पता है कि एक पुत्र कुपुत्र हो सकता है लेकिन एक माता कुमाता नहीं हो सकती। तो इतने बड़े और सर्वश्रेष्ठ उदाहरण हमारे पास हैं कि मारण क्रिया से ये हमारी बात शुरू हुई थी। उनके ऊपर जो मारण क्रिया हुई, फिर बाद में माँ की ही कृपा से जब उन्होंने माँ के सत्ता को स्वीकारा, उस पर, उस घटना के बाद फिर वो मारण क्रिया का असर जो है वो ख़त्म हुआ था, वो प्रभाव जो है वो ख़त्म हुआ था। तो उस वक्त पे वो सारी चीज़ें काफ़ी हद तक प्रवर्तमान थी और एक आप कह सकते हैं कि पाठ सिखाने के लिए, बोध देने के लिए ये चीज़ें करी जाती थी, या फिर कोई आपको हानि पहुंचाने का प्रयत्न कर रहा हो, प्रयास कर रहा हो, तो उस वक्त पे ये चीज़ें होती थी। लेकिन समय के साथ हमने अपनी स्वार्थ पूर्ति के लिए इनको करना शुरू कर दिया। लेकिन आज की तारीख में अरुण जी, बहुत सारे केसेस ऐसे हैं जहाँ पे लोग सिर्फ और सिर्फ भ्रम में ही जी रहे हैं। साइंस जो विज्ञान है हमारा, उसे बाइपोलर नाम दे रहा है कि आप मल्टी पर्सनालिटी डिसऑर्डर से भी पीड़ित हो सकते हैं। बहुत सारी ऐसे ऐसे मानसिक अवस्थाएं हैं जो आ, हो सकती है। कोई कोई लोग ये मानते हैं कि हमारी आवाज़ बदल रही है, किसी का बिहेवियर चेंज हो रहा है, तो ये सारी चीज़ों के सिम्टम्स हैं। नहीं, एक बार जाकर किसी मनोवैज्ञानिक के पास जाकर अपने आप को एक ट्रीटमेंट करवाइए, दिखाइए। ये चीज़ें ज़्यादातर वही होती है, मनोविज्ञान के साथ जुड़ी हुई चीज़ें ही होती हैं।
ओके।
बाकी ये कोई ऐसी चीज़, कोई खिलौने का खेल नहीं है कि कोई भी आए और किसी ने भी कर दिया।
पराग जी, कोई ऐसा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है आपका तंत्र Vashikaran इसका?
नहीं, क्योंकि मैं इसमें कभी गया ही नहीं, टू बी वेरी ऑनेस्ट। कारण यह है कि ओम स्वामी बहुत ही सुंदर बात कहते हैं कि जब आप साधना के पथ पर आगे बढ़ रहे होते हैं ना, उस पथ पर माँ सबसे पहले आके खिलौने देती है। क्योंकि एक बच्चा, छोटा बच्चा जो होता है, अगर वो रोना शुरू करे तो माँ सबसे पहले आकर यही प्रयास करे कि बच्चा चुप हो जाए। बच्चे को क्या चाहिए? क्या वो खिलौने के लिए रो रहा है? उसे खिलौना दे दो। खिलौना यानी माया रूपी खिलौना, टॉय बेसिकली, सुख सुविधा, ऐश्वर्य, भोग विलास, संपत्ति, संपदा, ये सारी चीज़ें। अगर बच्चा उसी में खुश हो जाता है ना, तो फिर वो माँ को पुकारना बंद कर देता है और फिर माँ अपने काम में लग जाती है। तो यही चीज़, यही बात मेरे लिए भी मैटर करती है। मैं क्यों अभिचार क्रिया में या फिर इन सारी चीज़ों में कभी गया ही नहीं, क्योंकि वो मेरा ध्येय नहीं है, मेरा उद्देश्य वो नहीं है। तो ओम स्वामी जब उन्हें माँ का साक्षात्कार हुआ, उसके बाद वे हिमालय से उतर आए थे। उस वक्त की एक कथा है जो the rain maker written by Sadhvi Vrinda Om उस पुस्तक में दी गई है।
वहाँ पे वे एक तांत्रिक से मिले थे और जो गांव वाले लोग थे वो उनको बहुत बड़े तांत्रिक मानते थे, क्योंकि जो कोई भी इंसान उनके पास जाता था वो उनको सारी चीज़ें बता देते थे कि आप आपने क्या क्या किया है, आपका जो पास्ट है वो किन किन चीज़ों के साथ कनेक्टेड है और कौन कौन सी चीज़ें आपके जीवन में हुई है। तो जब ओम स्वामी उनके पास गए तब तांत्रिक ने स्वामी जी को देखा और तुरंत बाद उन्होंने अपना जो एक हॉल था, रूम था, वहाँ पे बहुत सारे लोग बैठे हुए थे। उन सबको विदा किया कि आप आज का सेशन हमारा यहाँ पे ख़त्म हो रहा है, अब हम कल मिलेंगे। और स्वामी जी जब अंदर गए, वो तांत्रिक उनके चरणों में गिर पड़ा, क्योंकि तांत्रिक के पास जो सिद्धि थी वो कर्ण पिशाचिनी थी बेसिकली। और कर्ण पिशाचिनी जो है वो आपके कान में आकर सामने वाले इंसान के बारे में कुछ कुछ चीज़ें बता देती हैं। अब ये तांत्रिक क्या करता था, कर्ण पिशाचिनी उसे कान में आकर जो कोई भी चीज़ें बताती थी वो सामने वाले इंसान को वो चीज़ तो बताता ही था, लेकिन साथ साथ अपनी ओर से दस चीज़ें और ऐड कर देता था। तो स्वामी जी ने जब इनका वार्तालाप हो रहा था तब तांत्रिक ने उनसे कहा स्वामी से कि मुझे पता है मेरी मृत्यु बहुत ही बुरी तरीके से होने वाली, क्योंकि मैंने जो भी पाप किए हैं अपने जीवन में वो मुझे आसानी से मरने नहीं देंगे। और स्वामी जी ने उतना ही कहा उनसे कि आप सत्य कह रहे हैं, आपकी मृत्यु बहुत ही बुरे तरीके से लिखी गई है। तो तांत्रिक ने गिड़गिड़ाकर उनसे माफ़ी मांगी, क्षमा मांगी कि मुझे अपने कर्मों से छुटकारा चाहिए, मुझे आप मुक्ति दिला दीजिए और मुझे शांत मृत्यु का वरदान दीजिए। उस वक्त पे ओम स्वामी ने उनके ललाट पर हाथ रखकर इतना ही कहा कि मैं आपको आपके सब सारे कर्मों से जो है वो मुक्ति दिला रहा हूँ, अब आपकी मृत्यु शांत मृत्यु होगी। और उसी वक्त उन्होंने कहा कि अब आपको जो माँ का वरदान प्राप्त है, क्योंकि कर्ण पिशाचिनी माँ का एक निम्न स्वरूप है महाशक्ति का, वो कोई डेविल एनर्जी नहीं है, वो कोई वो कोई नेगेटिव एनर्जी नहीं है, वो लोगों ने उसे एक पोर्ट्रे करके रखा हुआ है। हाँ, उसे सिद्ध किया कैसे जाता है उसके ऊपर बहुत चीज़ें डिपेंड करती है। वामाचार से सिद्ध किया जाए, वामाचार यानी पंचमकार के साथ, मांस मत्स्य मुद्रा मैथुन मदिरा, या फिर उसे दक्षिणाचार पद्धति से साधना से सिद्ध किया जाए, उसके ऊपर चीज़ें डिपेंड करती है कि आप उसे सात्विक तरीके से सिद्ध कर रहे हैं या फिर तामसिक तरीके से सिद्ध कर रहे हैं। तो उस तांत्रिक को अपने कर्मों से मुक्ति मिल गई। और फिर ओम स्वामी ने जो उनके साथ जो आए थे, एक बबलू करके नाम था, एक लड़के का नाम, उनको कहा कि एक ट्रक आने वाला था बहुत बड़ा, और इस इंसान का पूरा बॉडी उस ट्रक के सामने आ, आ जाने वाला था और इतने टुकड़े होने वाले थे कि चाहे डॉक्टर्स कितना भी जोड़ने का प्रयत्न करे नहीं जोड़ पाते। इतनी ज़्यादा ख़राब मृत्यु लिखी जा चुकी थी। तो जब आप किसी खिलौने के पीछे भागते हो ना, लोग कर्ण पिशाचिनी या फिर ऐसी कोई साधना क्यों सिद्ध करते हैं? एक स्थान बना पाए समाज में, दूसरा लोगों को प्रभावित कर पाए, इम्प्रेस कर पाए। लेकिन उससे क्या प्राप्त होगा? पैसा, धन धान्य, समृद्धि, उसके अलावा क्या? कुछ नहीं। तो ऐसी निम्न कोटि की साधना कभी भी आपको जीवन में आगे लेकर नहीं जा सकती, and that is for sure. उसे इस बात में कोई डाउट नहीं है। और इसी वजह से निम्न कोटि की साधना जो है, वो अगर आप अपने भौतिक आस्पेक्ट को सुख समृद्धि, धन धान्य, ऐश्वर्य पाना चाहते हैं, उसके लिए आप एक हद तक उसे करें तो अभी भी ठीक है, लेकिन उसी को उद्देश्य बनाकर अगर आप चलेंगे तो आपके जीवन में आपको उन्नति, आध्यात्मिक उन्नति कभी प्राप्त नहीं होगी। उल्टा आप एक ऐसे विष चक्र में फंसते चले जाएंगे जहाँ से बाहर निकलने के लिए आपके पास कोई रास्ता नहीं होगा, क्योंकि ऐसी साधनाएं आपको हमेशा झूठ बुलवाएंगी आपके पास से। और जब एक इंसान असत्य का आसरा लेता है, असत्य का सहारा लेता है, उस वक्त पे उसकी अधोगति सुनिश्चित है।
सो आपने पराग जी काफ़ी हद तक हाँ, कि Vashikaran, मारण क्रिया, इसमें बहुत अगर खुद करना चाहोगे तो बहुत टाइम लगेगा और कोई आप पे करवा रहा है ये सिर्फ एक ज़्यादातर टाइम में ये एक वहम ही है और ऐसे करने वाले लोग अब ज़्यादा बचे नहीं हैं और बचे भी हैं तो आप उनके संपर्क में जल्दी नहीं आओ, पता नहीं कहाँ हिमालय वगैरह में होंगे। खैर चलिए, एक मेरा प्रश्न और यहाँ से उठता है कि आपने देवी की बात बहुत करी, जब तंत्र की बात आती है तो Kaalbhairav की बात भी आती है, तो Kaalbhairav क्यों जुड़े हुए हैं तंत्र से?
Kaalbhairav इसलिए जुड़े हुए हैं क्योंकि क्षेत्रपाल हैं। क्षेत्रपाल यानी एक प्रकार के बॉडीगार्ड, डिवाइन गार्ड जिसे आप कह सकते हैं। तो जैसे कि हम अगर श्री विद्या की भी बात करें, श्री यंत्र की भी बात करें, तो उसमें से एक जो द्वार है, ये कहा जाता है कि एक द्वार के रक्षक स्वयं भैरव हैं। तो जब आप भैरव की बात करते हैं तब हमें ये नहीं भूलना चाहिए। बहुत लोग आकर ये कहते हैं कि हमें भैरव की उपासना करनी है, भैरव भगवान की साधना करनी है। We should not forget one thing very clearly कि भैरव एक ऐसे स्वरूप हैं जो आपके अस्तित्व को हिला देंगे। जब आप भैरव की उपासना करने जा रहे हैं ना, तब आपका बेस, आपका आधार बहुत ही स्ट्रांग होना चाहिए, बहुत ही मजबूत होना चाहिए, दृढ़ होना चाहिए। जैसे कि एक कच्चा घर हो जिसकी नींव सही से नहीं रखी गई, अगर कम तीव्रता वाला भूकंप भी आएगा ना, तो भी वो पूरा घर जो है वो ढह जाएगा, ध्वस्त हो जाएगा।
वैसे ही Kaalbhairav हो या फिर महाकाली हो या फिर उग्र तारा हो या फिर ऐसे कोई भी उग्र स्वरूपों की साधना करने से पहले आपको इनिशियली गणपति, गायत्री, गुरु, ये जो हमने तीन साधना की बात करी, उसके बाद आप अपने इष्ट का चयन करिए। लोग तुरंत ही कूद जाते हैं कि मुझे भैरव की उपासना करनी है। एक बार शमशान में जाकर तो देखिए, आप जिस स्वरूप की बात कर रहे हो वो स्वरूप जिस स्थान के साथ जुड़ा हुआ है वहाँ पर जाके तो एक, एक रात वहाँ पे दो घंटा बिताकर तो देखिए। अगर आप लोग पूछते हैं साधना कैसे करनी, दक्षिणामूर्ति, क्योंकि दक्षिणमुखी होकर वो साधना की जाती है। दो घंटा रात अमास की अमावस्या की रात को शमशान में बिताकर देखिए, सारी चीज़ें पता चल जाएगी। तो जब तक आपका बेस, आपका मूल, आपका आधार मजबूत नहीं है, दृढ़ नहीं है, तब तक आपको ऐसे एक भी उग्र देवता या फिर देवी की उपासना नहीं करनी चाहिए जो आपके पूर्ण अस्तित्व को हिला सकती है। मैं यहाँ पे कोई ऐसी चीज़ कहने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ कि आपके साथ कुछ बुरा होगा या फिर नेगेटिव होगा, लेकिन हमें ये बात याद रखनी बहुत ज़रूरी है कि जब भी आप एक न्यूक्लियर एनर्जी के साथ, न्यूक्लियर ऊर्जा के साथ खेलेंगे ना, तो उसका प्रभाव बड़ा ही होने वाला है। लेकिन उस ऊर्जा को संभालने की शक्ति जब तक आपके पास नहीं आ जाती, जब तक वो बेस क्रिएट नहीं हो जाता, तब तक आपको ऐसी एक भी ऊर्जा के साथ नहीं आदान प्रदान करना चाहिए कुछ भी। तो वाकई में अगर आप आध्यात्मिक मार्ग पर आगे बढ़ना चाहते हैं तो शास्त्र में ये रास्ता दिया ही गया है। रास्ते को, एक मार्ग को फॉलो करिए, अनुसरण करिए। आपको अपने इष्ट और अपना जो रास्ता है, चाहे आप आगे जाकर अगर आपको Kaalbhairav की ही उपासना करनी है तो वो रास्ता निकल ही आएगा, वो अपने आप दिख जाएगा। इसके लिए ये आवश्यक नहीं है कि आप पहले से शुरू कर दो। पहले जो मार्ग आपको एक गाइड दिया गया है ना, जो एक आपको एक प्रॉपर वे में गाइडेंस के तौर पर कुछ कुछ चीज़ें बताई गई है कि आपको पहले गणपति साधना करनी है, फिर आपको गायत्री करनी है, फिर आपको गुरु साधना करनी है, वो करके देखिए। फिर अगर आपका मार्ग वो है तो आप चलिए।
पराग जी न ये सारी साधनाएं और ये जो रहस्यमयी बातें हैं कई पुस्तकों में लिखी हुई मिलती हैं। जैसे इंद्रजाल एक बहुत प्रसिद्ध है, रावण संहिता है। सो अब ये तो फ्लिपकार्ट अमेज़ॉन पे भी अवेलेबल हैं। मैंने भी इंद्रजाल पढ़ने की कोशिश करी थी एक बार, उसमें बड़ी भयानक भयानक चीज़ें लिखी हैं करने के लिए, बड़ी अजीब अजीब क्रियाएं बताते हैं करने के लिए। सो इन पुस्तकों का रहस्य क्या है, आपने कभी पढ़ी है वो बताइए, और किनको नहीं पढ़नी चाहिए और क्या नहीं कंसेप्शन लेके जाना चाहिए इधर माइंड में।
<laughs> आ, बचपन में मैंने पढ़ी थी, जब पापा यहाँ पे मैंने जब मैं बहुत छोटा था उस वक्त पे मैंने ज़िद करी थी, नौ दस साल का था। और अगर आपने देखा होगा असली प्राचीन महाइंद्रजाल एकदम बड़े अक्षरों में लिखा हुआ था, एकदम मोटी सी किताब है और उस एकदम वो भयानक सा चेहरा बना हुआ है उसके ऊपर।
हम्म हम्म। उतनी मोटी सी किताब है वो। हाँ।
जब मैंने वो देखा वो बहुत ही विजुअली मेरे लिए अट्रैक्टिव था चीज़, तो मैंने वो ख़रीद ली। पढ़ना तो आता नहीं था, लेकिन जब मैंने वो सारी चीज़ें धीरे धीरे मैंने पढ़ना शुरू किया और संस्कृत मुझे आई बाद में आगे जाकर, आई थिंक तेरह चौदह साल का मैं रहा होऊंगा उस वक्त पे मैंने वो सारी चीज़ें जो है वो पढ़ी और उसमें आकाश गमन से लेकर बहुत सारी सिद्धियों के बारे में बात करी गई है। और यहाँ पे मुझे एक किस्सा याद आ रहा है, जब ओम स्वामी बद्रीनाथ में थे अपनी साधना के लिए, उस वक्त पे उनकी मुलाकात हुई थी भैरवी माँ से। तो भैरवी जो रहती है वो जो तंत्र साधिका रहती हैं उनको भैरवी नाम दिया जाता है। तो भैरवी माँ उनसे मिली और भैरवी माँ ने उनसे कहा कि मैं आपको जो है आकाश गमन की सिद्धि, कर्ण पिशाचिनी सिद्धि वगैरह दे सकती हूँ। और स्वामी जी ने उस वक्त पर उतना ही कहा था कि अगर मुझे आकाश गमन करना ही है तो मैं एक फ़्लाइट की टिकट लूँगा और फ़्लाइट में जाऊँगा, मुझे क्यों आकाश गमन सिद्धि के लिए अपना टाइम देने की ज़रूरत है, या फिर क्यों मुझे कर्ण पिशाचिनी के लिए कोई ऐसा टाइम देने की ज़रूरत है। तो असली प्राचीन महाइंद्र जाल में ऐसी बहुत सारी चीज़ें लिखी गई हैं जो एक ह्यूमन माइंड के लिए लॉजिकल नहीं है, रैशनल नहीं है, लेकिन सारी चीज़ें गलत भी नहीं हैं और सारी चीज़ें सही भी नहीं हैं। जो कोई भी साधना, जो कोई भी टोने टोटके वगैरह उसमें दिए गए हैं वो आ, ये नहीं कहूँगा कि वो सत्य है। वो आपको एक आपके जीवन को आ, थोड़ा आगे ले जाने के लिए काम आ सकते हैं, लेकिन आपको कहीं पहुँचाएंगे नहीं। वो किसी गंतव्य स्थान पर आपको नहीं लेकर जाएंगे कभी भी। आपकी आध्यात्मिक उन्नति उससे संभव है नहीं। तो जैसे एक व्यक्ति के जीवन में जब वो पढ़ाई करना शुरू करता है, उस वक्त पे उसके सामने बहुत सारे विकल्प रहते हैं। बायोलॉजी फील्ड रहता है, डॉक्टरी का एक क्षेत्र रहता है, इंजीनियरिंग करना रहता है, या फिर आप अकाउंटेंट बन सकते हैं। ऐसे आपके एक गोल निश्चित होते हैं। अगर आपने अपना ध्येय पहले से निश्चित कर लिया है ना कि मुझे आगे जाकर ये बनना है, तो बस उसी के ऊपर फोकस करिए। फिर तो चाहे असली प्राचीन महेंद्र जाल हो या फिर एक्स वाई जेड कोई भी किताब हो, उसमें जो कोई भी सिद्धियों की बात लिखी गई है कि आपको ये साधना करने से ये सिद्धि प्राप्त होगी, ये करने से आपको वो शक्ति प्राप्त होगी, वो सारी चीज़ें बाय प्रोडक्ट हो जाएगी। वो सारी चीज़ें आपकी साधना की यात्रा में अपने आप जुड़ती जाएंगी। लेकिन उसे प्राप्त करने के लिए उसके ऊपर फोकस करने की ज़रूरत नहीं है। आपको फोकस सिर्फ आपका इतना ही होना चाहिए कि मेरा जो ध्येय है, मेरा जो उद्देश्य है, वो महाशक्ति तक पहुंचना है। ये सारी सिद्धियों या फिर जो शक्तियों की बात करी गई है वहाँ तक पहुँचने का मेरा कोई ध्येय, मेरा कोई उद्देश्य नहीं है, वो अपने आप ही आ जाएगी।
आपने बड़ी खूबसूरत बात करी कि Aim for a higher thing, जैसे कि चाँद का लक्ष्य बनाओ, गिरोगे भी तो सितारे मिल जाएंगे, वैसी बात है। बट जितना मेरा अनुभव रहा है, जितना मैंने लोगों से बातें करी, इस चीज़ की शुरुआत एक लालच के साथ होती है, बीच में वो लालच ख़त्म हो जाता है। और आपने भी कहा कि पहले तृप्त होना ही पड़ेगा। अगर आप लालच है मन में, लालच क्या है? अच्छी बहुत अच्छी शादी हो जाए, मैरिज हो जाए, बहुत पैसा धन आ जाए मेरे पास, या मैं बहुत प्रसिद्ध हो जाऊँ, ये हमारा लालच है। सो सबसे पहले हमें इसे तृप्त होना पड़ेगा और उसके बाद ही हम असली Sadhana कर पाएंगे। छोटी-छोटी चीज़ों पे कि ये सिद्धि मिल जाए, वो सिद्धि मिल जाए, इस पे हमें नहीं रहना चाहिए, हमें श्री Sadhana की तरफ आगे बढ़ना चाहिए। और जो आपके ईष्ट हैं उनसे भी मेरे ख्याल से मुलाकात आपको इस Sadhana के बीच में ही हो जाएगी। आपने बीच में श्री यंत्र की बात करी थी, ठीक है, हमने मंत्रों को काफ़ी डिस्कस किया है। यंत्रों को लोग नहीं समझ पाते हैं, दरवाजे पे लगा देंगे पोस्टर ला के कि वास्तु यंत्र है या श्री यंत्र है, अपने दुकान में लटका दिया यंत्रों को। इस तरह से हम यंत्रों को यूज़ करने लग गए हैं। तो यंत्रों को या फिर ख़ास तौर पर श्री यंत्र को, श्री यंत्र क्योंकि बड़ा पॉपुलर है, लोग अपने मंदिरों में रखते हैं, घर में रखते हैं। कोई सही तरीका और क्या हमें यंत्रों को सोचकर क्या हमें सोचना चाहिए कि ये क्या चीज़ है, क्योंकि लोगों को पता भी नहीं, एक डायग्राम ना बस इतना पता है, तो इस पे थोड़ी रोशनी डालिए।
ओके, यंत्र की बात करने से पहले जो आपने कहा कि लोग सिद्धियां प्राप्त करने के लिए जो है एक लालच में आ जाते हैं, बहुत ही सुंदर एक मंत्र है श्री सुक्तम का तीसरा मंत्र, अश्वपूर्वाम रथमध्याम हस्तिनाद प्रबोधिनीम श्रियम देवी मुपह्वये श्रीर्मा देवी जुषताम। यहाँ पे साधक की तीन प्रकार की मनोदशा का वर्णन किया गया है, अश्वपूर्वाम, रथमध्याम और हस्तिनाद प्रबोधिनीम। जब भी कोई साधक आ, Sadhana की यात्रा पर निकल पड़ता है ना, उस वक्त पे शुरुआती दौर में जैसा आपने कहा एक लालच होता है, बहुत सारी चीज़ों को प्राप्त करने का लालच, चाहे वो भौतिक सुख सुविधा की बात हो, ऐश्वर्य की बात हो, भोग विलास संपत्ति। उस वक्त पे उसका जो मन है वो एक अश्व की भांति भागता रहता है। अश्व का जो पांव रहता है वो तबड़क तबड़क आवाज़ जैसे अश्व की होती है, घोड़े की आवाज़ चलने की, वैसे ही एक साधक का मन जो है वो भागता रहता है। अश्व पूर्वाम, पूर्वाम यानी पहले, अश्व की तरह पहले उसका मन जो है वो भागता रहता है। धीरे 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 समय के साथ उसके बर्ताव में एक स्टेबिलिटी आती है, स्थिरता आती है, स्थित प्रज्ञता आती है, जो होती है रथ मध्याम। अगर आप रथ में बैठे हुए हो, आप एक ही गति के साथ चल रहे हो, चल रहे हो, चल रहे हो, एक समय ऐसा आएगा अरुण जी जब आपको आप बोर हो जाओगे, आप धीरे धीरे आपको कंटाला आने लगेगा कि मैं कब से अपनी यात्रा शुरू करके बैठा हूँ लेकिन कहीं पहुँच ही नहीं रहा हूँ मैं।
लेकिन अगर फिर भी साधक डटा रहा उस मार्ग पर, अपनी लालच को साइड में रख के, अपनी माया जो थी, जो सारे भोग ऐश्वर्य की रूप में जो माया उनके पास आई थी, उनको बाजू पर रखकर अगर वो आगे बढ़ता रहा बढ़ता रहा एक दृढ़ संकल्प के साथ, तो फिर जो घड़ी आती है उसे नाम दिया गया है हस्तिनाद प्रबोधिनीम। यानी कि एक हाथी की जो दहाड़ होती है ना, वो एक क्षण में हो जाती है। वो इतनी ज़्यादा तीव्र होती है, जैसे कुंडलिनी जब जागृत होती है, कुंडलिनी जागृत करने के लिए वो वो जो पूरा समय रहता है वो सालों का रहता है, वर्षों तक तपस्या की होती है। लेकिन उसकी जो जागरण की क्षण होती है, जागृत होने की, वो जैसे एक ही क्षण में सहस्रार तक पहुंच जाती है। वैसे ही यानी कि हस्तिनाद प्रबोधिनी, उसी क्षण की तरह एक साधक की जो ऊर्जा है उसे अपने इष्ट की प्राप्ति होती है। तो हर एक साधक के जीवन में ये फेस तो आएगा ही आएगा। कोई भी साधक जिन्होंने साधना वास्तव में शुरू की है गंभीरता के साथ, सिंसियरिटी के साथ, उनके जीवन में पहले उनका मन घोड़े की तरह ही भागेगा, वो भोग ऐश्वर्य लालच के पीछे ही भागेंगे। लेकिन अगर उन्होंने अपने मन को, और यहीं पे गुरु का रोल आ जाता है, यहीं पे एक गुरु जो है वो अपने शिष्य को कह सकते हैं कि बेटा अब आप जो है ना वो गलत दिशा में जा रहे हो, अब आपको आपके सामने लालच रख दी गई है महाशक्ति के द्वारा, उस लालच को आपको ओवरकम करना है, उससे बाहर आना है। अगर आपके पास इस समय पे गुरु नहीं है तो आप अपने माया में ही फंसकर रह जाएंगे, आप कभी अपने जीवन में अपने इष्ट की प्राप्ति नहीं कर पाएंगे। तो ये बात मुझे लालच के ऊपर से याद आई थी। अब श्री यंत्र के ऊपर आते हैं। श्री यंत्र जो है वो माँ ललिता महात्रिपुर सुंदरी का एक टू डी फॉर्म है। उसे आप क्रिस्टल जो आता है उसमें भी आपको प्राप्त होता है, और एक मेरू यानी कि जो थ्री डी श्री यंत्र होता है वो भी आप मार्केट से आपको मिल सकता है। अनफॉर्चुनेटली श्री यंत्र के बारे में हम आज इतना ही जानते हैं, जो एक सामाजिक मैं परिप्रेक्ष्य से बात कर रहा हूँ, कि लक्ष्मी जी की प्राप्ति के लिए श्री यंत्र का उपयोग जो है वो किया जाता है, लेकिन ये पूर्ण सत्य नहीं है। श्री यंत्र की साधना जो है वो श्री विद्या साधना में समाविष्ट है। जब भी कोई साधक श्री विद्या साधना करने जा रहे हैं, उनको श्री यंत्र, पंचदशी मंत्र और श्री ललिता सहस्त्र नाम, ये तीन अंगों को मिलाकर श्री विद्या की साधना जो है वो करनी होती है। और श्री यंत्र में अगर आपने देखा होगा नौ आवरण हैं, नाइन लेयर्स are there. सबसे पहला त्रैलोक्य मोहन चक्र, और सबसे आखिरी जो बिंदु है बीच में जहाँ पे माँ निवास करती हैं, उसे नाम दिया गया है सर्वानंदमय चक्र।
तो बीच में बहुत सारे चक्र आते हैं, सर्व आशा परिपूरक चक्र, सर्वरक्षाकर चक्र, बहुत अलग अलग प्रकार के नौ चक्र वहाँ पे दिए गए हैं। It is like an amphitheatre, it is like a Z plus security. अगर आप देश के प्राइम मिनिस्टर तक पहुँचना चाहते हैं ना, आपको एक के बाद एक लेयर्स क्रॉस करके ही जाने पड़ेंगे, आप तुरंत वहाँ तक नहीं पहुँच सकते। अगर आप प्राइम मिनिस्टर को मिलना चाहते हैं, सबसे पहले आपको एक मैसेज वहाँ तक पहुँचाना पड़ेगा कि मैं आ रहा हूँ, मुझे आपसे प्रार्थना है कि मुझे आपसे मुलाकात करनी है। तो ये जब आप यूनिवर्स में एक प्रार्थना रिलीज़ करते हैं कि मैं श्री विद्या साधना करना चाहता हूँ, वहाँ से आपकी यात्रा शुरू होती है, माँ से मिलने की यात्रा। और धीरे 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 समय के साथ एक इंसान, एक साधक जो है वो श्री यंत्र के माध्यम से उनकी साधना करने के बाद आगे पहुंच सकता है। और श्री यंत्र में पंद्रह नित्याएँ होती हैं। नित्या यानी संगिनी शक्ति, सखी, फ्रेंड्स बेसिकली माँ की। वो पंद्रह नित्याओं को जागृत किया जाता है। वो पंद्रह नित्याओं के जितने भी मंत्र हैं, वो मंत्र के जितने अक्षर हैं, उतने लाख अनुष्ठान करने ज़रूरी हैं। जैसे कि श्री विद्या के मूल तीन मंत्र हैं। एक त्रयक्षरी यानी कि थ्री लेटर्ड मंत्र, जो है माँ बाला त्रिपुर सुंदरी का मंत्र। तो त्रयक्षरी मंत्र एक होता है, दूसरा है पंचदशी और तीसरा षोडशाक्षरी। त्रयक्षरी यानी त्रय अक्षरी, जो तीन अक्षर का मंत्र है वो। पंचदशी यानी पंच और दशी, पाँच और दस यानी कि पंद्रह लेटर का, पंद्रह अक्षरों का जो मंत्र है वो। और षोडशाक्षरी यानी कि सोलह अक्षरों का जो मंत्र है वो। तो एक गुरु अपने शिष्य को उसकी काबिलियत के हिसाब से उसकी साधना की यात्रा जैसे जैसे आगे बढ़ती जाती है, वैसे उसे सबसे पहले त्रयक्षरी मंत्र देता है, फिर उसे पंचदशी देता है और फिर षोडशाक्षरी जो माँ स्वयं है। तो जो पंचदशी मंत्र है हमारा, उसका मूल अनुष्ठान जो रहता है वो पंद्रह लाख जप उसके रहते हैं। उसके पहले माँ की जो पंद्रह नित्याओं के बारे में हमने बात की, उनको जागृत करना पड़ता है। और बाद में अलग-अलग जो उनकी अलग-अलग संगीनी शक्तियाँ हैं, चक्रेश्वरी देवियाँ जो हैं, उनको जागृत किया जाता है। तो बहुत ही ज़्यादा विस्तृत अनुष्ठान है। और ओम स्वामी जी ने एक बार कहा था कि अगर आप अपने जीवन में डेली पाँच घंटे या छः घंटे दे सकते हैं श्री विद्या साधना के लिए, तो आपको माँ की प्राप्ति जो है वो हो सकती है। क्योंकि ओम स्वामी जी की जो तपस्या थी, उनकी जो साधना थी हिमालय में, वो श्री विद्या साधना ही उन्होंने की थी।
तो इस माध्यम से हम श्री यंत्र को जो है उस, उसकी पूजा कर सकते हैं। श्री यंत्र अगर आपने घर में बसा कर रखा हुआ है, आप श्री यंत्र का पूजन, उसका जागरण जो है श्री ललिता सहस्त्रनाम से भी कर सकते हैं। ललिता सहस्त्रनाम के अलावा श्री सुक्तम से भी आप उसका पूजन कर सकते हैं।
मैं आपसे यही पूछने वाला था क्योंकि आपने तो कहा वो पंद्रह लाख, तो आधी जनता तो डर गई यहाँ पे, पंद्रह लाख मंत्र। सो जो नॉर्मल लोग हैं, जो कॉमन लोग हैं, वो अपने घर में श्री यंत्र रखें, अपने मंदिर में रख सकते हैं, मंदिर में रखें और श्री सुक्तम का पाठ करें डेली बेसिस पे, तो वो भी इनफ है उनके लिए, श्री यंत्र का पूरा लाभ उनको प्राप्त होगा।
बिल्कुल। हंड्रेड परसेंट जो श्री सुक्तम के मूल सोलह मंत्र हैं, जहाँ जिसकी शुरुआत ओम हिरण्यवर्णाम हरिणीम सुवर्णरजतस्रजाम चंद्राम हिरण्मयीं लक्ष्मीं जातवेदो म आवह ताम म आवह जातवेदो लक्ष्मीं मनपगामिनीं यस्याम हिरण्यम विन्देयम गामश्वम पुरुषानहम। ये जो कुल सोलह मंत्रों का वहाँ पे प्रयोग दिया गया है, आज की तारीख में श्री सुक्तम कालांतर में बाकी के मंत्र भी ऐड हुए हैं, लेकिन जो पहले सोलह मंत्र है वो मूल मंत्र हैं। तो अगर आपने घर में श्री यंत्र रखा हुआ है तो श्री सुक्तम के माध्यम से उनकी पूजा की जा सकती है। आप एक एक मंत्र को आ, उसका उच्चारण करिए और भगवान को श्री यंत्र के ऊपर पुष्प चढ़ाइए, इससे श्री यंत्र की पूजा हो सकती है। इसके अलावा आप मान लीजिए नवरात्रि चल रही है, अगर आपको कोई अनुष्ठान करना है तो श्री ललिता सहस्त्रनाम के टोटल एक सौ इक्यासी यानी कि वन एटी वन श्लोकास जो है वो वहाँ पे दिए गए हैं, उसका उच्चारण करके भी आप श्री यंत्र का पूजन जो है वो कर सकते हैं। और ललिता सहस्त्रनाम तो बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली एक स्तोत्र है। तो अगर आप अपने रेगुलर लाइफ में, उसके लिए एक भ्रमणा है कि आपको दीक्षा चाहिए, आप दीक्षा के बिना नहीं कर सकते ललिता सहस्त्रनाम का उच्चारण, ये सारी भ्रमणा है। आप अगर अपने जीवन में कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ एक ललिता सहस्त्रनाम अगर आप पकड़ लेते हैं उसको, उसका अध्ययन करें, उसका उच्चारण करें, उसका प्रयोग करें, दिन में सिर्फ ये एक चीज़ एक बार करने से भी आपको माँ की कृपा, माँ के आशीर्वाद अवश्य प्राप्त होंगे। और बहुत ही सुंदर पूरा ये जो स्तोत्र है हमारा, जहाँ की जिसकी शुरुआत ही ओम श्री माता श्री महाराग्नि श्री मत सिंहासनेश्वरी चिदग्नि कुंड संभूता देव कार्य समुद्यता। देवों के कार्य को संपन्न करने के लिए चित्त रूपी अग्नि से जिनका प्रागट्य हुआ वो है श्री माता, जो सर्वोच्च राज राजेश्वरी ब्रह्मांड साम्राज्ञी माँ महात्रिपुर सुंदरी जो है, उनका ललिता सहस्त्रनाम यानी कि माँ के हज़ार नाम वहाँ पे दिए गए हैं। और ये हज़ार नाम आपके लिए एक एक मंत्र की भांति काम करेंगे। तो अगर आप अपने जीवन में एक माला भी नहीं कर पा रहे हैं, कोई बात नहीं, अगर आप सिर्फ ललिता सहस्त्रनाम का जाप कर रहे हैं दिन में एक बार, जो आपके लिए हार्डली चालीस मिनट का टाइम आपका लेगा, तीस मिनट से लेकर चालीस मिनट में आप ललिता सहस्त्रनाम का पूर्ण उच्चारण कर पाएंगे। उसमें आप माँ के एक हज़ार नाम का उच्चारण कर रहे हैं।
तो इसी वजह से इसकी महत्ता बहुत ज़्यादा है।
अब आपने जैसे मंत्रों की बात बहुत करी पराग जी, दो तरह की मन में बातें आती हैं कि एक तो मंत्र ऐसे बोल बोल के करना, कुछ मंत्र बोले नहीं जाते, मन में पढ़े जाते हैं, या फिर पहले शुरुआत में आपको बोलना ही पड़ता है और बाद में आप उसे मन में पढ़ सकते हो। इसमें क्या कैसे करना चाहिए हमें, मंत्र उच्चारण कैसे करने चाहिए?
जी, शास्त्रों में चार प्रकार के मंत्र जाप दिए गए हैं, वाचिक, उपांशु, मानसिक और अजप। मैं चारों का थोड़ा थोड़ा ब्रीफ में आपको बताऊंगा। वाचिक मंत्र जप क्या होता है? जब कोई भी मंत्र आप लाउडली यानी कि बोल बोल के करते हो, वो है वाचिक मंत्र जप। दूसरा है उपांशु। उपांशु यानी सिर्फ होठ हिलाना, आवाज़ सिर्फ आपको ही सुनाई दे रही है, आपके बाजू में भी जो कोई बैठा है उनको भी एक आवाज़ नहीं सुनाई देगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आ, एक उच्चारण कर रहा हूँ जैसे कि देवी के कोई मंत्र का, ओम श्री मात्रे नमः, ये वाचिक जप, ठीक है, ओम श्री मात्रे नमः, ये उपांशु। और मानसिक जप क्या होता है? मानसिक जप यानी आप अपने मन में जो मंत्र है उसके एक एक लेटर को विजुलाइज कर रहे हैं। मानसिक जप यानी ये नहीं कि मन में उच्चारण करना। लोग ज़्यादातर गलती यहाँ पे कर देते हैं। मानसिक जप की जब बात आती है कि आपको मन में उच्चारण करना है, उस वक्त पे आपको मंत्र को विजुलाइज करना है, उसका उच्चारण नहीं करना मन में। ओम श्री मात्रे नमः, ये जो सारे लेटर्स हैं इस मंत्र के, अगर आपने वो अपने मन में विजुलाइज किए हैं,
विजुअलाइज मतलब ये लिखते हुए आए हैं ऐसे।
बिल्कुल करेक्ट, हाँ करेक्ट, तो वो होगा आपका मानसिक जप। और जो चौथा प्रकार है वो है अजप। अजप यानी आपको मंत्र का उच्चारण करना नहीं पड़ता, मंत्र अपने आप उच्चारित होते रहते हैं, आप स्वयं मंत्रमयी बन जाते हैं, मंत्र के साथ एक रूप हो जाते हैं, एक एक आकार हो जाते हैं, जुड़ जाते हैं बेसिकली। तो आ, बहुत ही सुंदर एक कथा है हमारे यहाँ पे जो मैंने पढ़ी थी एंशिएंट साइंस ऑफ Mantra के अंदर, और वहाँ पे लिखा हुआ है कि इस कॉन्सेप्ट को अगर आप बहुत ही लेमन लैंग्वेज में समझ समझना चाहते हैं तो क्या है, एक गुरु जा रहे थे नदी किनारे, गंगा नदी के किनारे वे टहल रहे थे अपने शिष्यों के साथ, और उन्होंने देखा कि एक कपल था, पति और पत्नी, जो एक दूसरे के साथ झगड़ रहे थे, बहुत ही बड़ी आवाज़ में लाउडली चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे। और रीज़न ये था कि जो पत्नी थी उन्होंने अपने गले में एक गोल्ड नेकलेस पहना हुआ था, सोने की चेन थी। जब वो नहाने के लिए गई नदी नदी में, गंगा नदी में, उस वक्त पे वो चेन कहीं गुम हो गई और पति हो गया था गुस्से, क्रोधित हो गया था वो कि आप इतनी ज़्यादा लापरवाह कैसे हो सकती हैं, और इसी बात पर झगड़ा हो रहा था। और गुरु ने जो वहाँ पे टहल रहे थे उन्होंने अपने शिष्य को पूछा कि मुझे एक प्रश्न का उत्तर दो, ये पति पत्नी एक दूसरे के इतने ज़्यादा पास खड़े हैं, लेकिन फिर भी इतनी बड़ी आवाज़ में क्यों झगड़ रहे हैं? ऐसा तो है नहीं कि इनको इनको एक, एक दूसरे की आवाज़ सुनाई नहीं दे रही, आवाज़ तो ठीक से सुनाई दे रही है, फिर भी इतनी बड़ी आवाज़ में झगड़ने का क्या अर्थ, क्या तात्पर्य? शिष्यों के पास उत्तर नहीं था। तब जाकर गुरु ने कहा कि जब आपके हृदय, आपके हार्ट एक दूसरे से दूर हो जाते हैं ना, और ये कब दूर होते हैं? जब आप क्रोध करते हैं। जब आप क्रोध करते हैं उस वक्त पे आप के हृदय के बीच का जो फासला रहता है, जो अंतर रहता है, वो बहुत बढ़ जाता है। और उस अंतर को कम करने के लिए एक ह्यूमन टेंडेंसी होती है कि वो चीखते हैं, चिल्लाते हैं। यही बात लागू होती है मंत्र शास्त्र के लिए। जब आपने देवता की उपासना शुरू की है, साधना शुरू की है, मंत्र जब शुरू किया है, उस वक्त पे आप लाउडली बोल बोल के करते हैं मंत्र जाप, क्योंकि आपने ना तो अपने देवता के कृपा का अनुभव किया है, आशीर्वाद का अनुभव किया है, ना तो आपने उनकी उपस्थिति का अनुभव किया है। जैसे जैसे आप अपनी यात्रा में आगे बढ़ते जाते हैं, वैसे वैसे आप अंतर्मुखी हो जाते हैं। और यहाँ पे मुझे फिर से एक बार ललिता सहस्त्रनाम का एक श्लोक याद आ रहा है, अंतर्मुख समाराध्या बहिर्मुख सुदुर्लभा, जिसका अर्थ है कि जितना आप अंतर्मुखी होकर उपासना करेंगे उतना आप ज़्यादा आपकी साधना जो है वो फलीभूत होंगी। अब एक इंसान जो लाउड यानी कि वाचिक जप कर रहा है, बोल बोल कर कर रहा है उच्चारण, एक समय ऐसा आएगा जब उसकी जो लाउडनेस है, उसकी जो बोलने की तीव्रता है, उच्चारण की जो तीव्रता है, उसका वॉइस वो कम हो जाएगा, क्योंकि देवता को प्रसन्न करने के लिए फिर उसे ये पता लग चुका होगा कि अब मुझे इतने बड़े आवाज़ में मंत्र जप करने की आवश्यकता नहीं है। उसके बाद एक समय ऐसा आएगा जब वो अपने मन में ही मंत्र को विजुलाइज करके वो जप जो है वो अपना कर पाएगा। और बहुत वर्षों के बाद एक समय ऐसा आएगा जहाँ पे साधक स्वयं मंत्र बन जाएगा। और यहाँ पे मुझे ऋषि विश्वामित्र और ऋषि वशिष्ठ की कथा याद आ रही है। ऋषि वशिष्ठ के वहाँ पे राजा कौशिक जो थे वो आए अपनी सेना के साथ, वो कोई युद्ध लड़के आए थे और उन्होंने ऋषि से जो वशिष्ठ जी थे उनसे विनती की कि मेरी सेना को वो भूखी है, उन्हें आप खाना खिलाइए, भोजन दीजिए। और ऋषि वशिष्ठ के आश्रम में कोई सुविधा नहीं थी, इतना ज़्यादा खान पान कुछ नहीं था, फिर भी उनकी पूरी सेना को भरपेट भोजन खिलाया गया। और ये देखकर राजा कौशिक बड़े ही ज़्यादा आश्चर्य में हो गए कि ये कैसे हो पाया। एक सामान्य ऋषि जिनके पास ना तो संपत्ति है, ना तो धन धान्य है, ये इतनी बड़ी सेना को भोजन कैसे करा पाए। तब जाकर ऋषि वशिष्ठ से पूछा गया कि आपने ये जो भोजन करवाया इसके पीछे का तात्पर्य क्या था, ये कैसे हो पाया, संभव कैसे हुआ, ये मुझे कारण जानना है।
ऋषि वशिष्ठ ने कहा कि मेरे आश्रम में एक गाय है, जो आप उससे जो मांगेंगे वो गाय आपको दे देंगी। तो राजा ने कहा कि ऐसी गाय, ऐसी गौ माता तो राजमहल में शोभा देती है, एक छोटी सी कुटीर में नहीं। और उन्होंने कहा कि आप हमें प्रेम से अपनी गाय दे दीजिए, वरना मुझे युद्ध करना पड़ेगा आपसे। तो ऋषि वशिष्ठ ने कहा कि आप जो करना चाहे वो कर लीजिए, मैं गाय तो नहीं दूंगा आपको। और ये बात सुनकर राजा कौशिक बहुत ही ज़्यादा क्रोधित हो गए, क्योंकि क्षत्रिय खून था और उनके स्वमान पर चोट की गई थी। और ऋषि जो थे राजा वशिष्ठ, उन्होंने युद्ध किया राजा कौशिक के साथ, लेकिन वो युद्ध हार गए, क्योंकि ऋषि वशिष्ठ के पास इतनी सारी महाविद्याएं थी, इतनी सारी सिद्धियां थी, वे स्वयं इतने ज्ञानी थे, प्रखर साधक थे, तो उनके सामने राजा कौशिक की उनका कुछ चला नहीं। और राजा कौशिक वन में चले गए युद्ध हारने के बाद कि अब मैं ऋषि वशिष्ठ को दिखाकर रहूँगा कि मैं क्या हूँ। उन्होंने महादेव की उपासना की, उनकी साधना की। महादेव से अस्त्र और शस्त्र के वरदान प्राप्त करके वे फिर से हमला करने के लिए आश्रम पे गए और इस बार भी हार गए। अब तो राजा कौशिक को समझ में आ गया कि भाई ये कोई सामान्य साधक नहीं हो सकते, कुछ तो है इनके पास जिसकी वजह से स्वयं महादेव का वरदान भी विफल हो गया। और उस वक्त पर ऋषि वशिष्ठ से ये पूछा गया कि कारण क्या है। ऋषि वशिष्ठ ने कहा कि आप मंत्र की ऊर्जा लेकर आए मेरे पास, महादेव के मंत्र की ऊर्जा, अस्त्र और शस्त्र की ऊर्जा लेकर आए, लेकिन मैं स्वयं मंत्र बन चुका हूँ। और तब जाकर राजा कौशिक को यह समझ में आया कि घटना क्या थी। और फिर वे वन में गए, उन्होंने बहुत ही कड़ी उपासना की, साधना की, और तब जाकर उन्हें प्राप्त हुआ गायत्री मंत्र, और फिर वे बने ऋषि विश्वामित्र। सो इसीलिए ऋषि विश्वामित्र जो है राजा कौशिक थे, जो पहले क्षत्रिय थे। सी यहाँ पे एक बात ये भी सीखने को मिलती है कि जो हम आज की तारीख में वर्ण की बात करते हैं ना, अगर वर्ण आप चाहे क्षत्रिय में जन्म लिया हो, चाहे आपने शूद्र के तौर पर जन्म लिया हो, कोई भी हो, जन्म से वर्ण तय नहीं होता, आपके कर्म से होता है। एक क्षत्रिय राजा जो अपनी साधना के माध्यम से भगवान को सिद्ध कर पाए, उन्हें हम ऋषि विश्वामित्र को हम ब्रह्म ऋषि की उपमा देते हैं, संज्ञा देते हैं। वो एक स्वयं ऋषि हैं।
तो ये बात सीखने लायक है कि अगर आपका जन्म चाहे कोई भी गोत्र में, कोई भी कुल में हुआ हो, लेकिन अगर आपकी प्रवृत्ति जो है वो ब्राह्मणों की तरह है तो आप ब्राह्मण ही कहे जाएंगे, चाहे आप कोई भी जन्म में, कोई भी गोत्र में, कोई भी आप कुल में आप क्यों ना जन्मे हो। तो जो यहाँ पे बात हुई कि मैं मंत्र बन चुका हूँ, यही बात अजप जो चांटिंग रहती है, जो उच्चारण रहता है, चौथा प्रकार, उसमें लागू होती है। एक समय ऐसा आता है साधक के जीवन में जब वो स्वयं मंत्र बन जाता है, लेकिन उस अवस्था तक पहुंचने के लिए हर एक साधक को सबसे पहले ये तीन प्रकार की साधना में से, अवस्था में से, मंत्र जप की उसके उच्चारण में से गुजरना होता है, वाचिक, उपांशु और मानसिक। यहाँ पे ये सवाल भी आएगा कि अगर हम साधना कर रहे हैं तो हमें कौन सी आ, कौन सा उच्चारण करना चाहिए? हमें वाचिक जप करना चाहिए, उपांशु जप करना चाहिए या फिर मानसिक जप करना चाहिए? तो यहाँ पे हमें बारी बारी से जाप करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, दो माला वाचिक जप कर लिया आपने बोल बोल के, क्योंकि माइंड जो है ना, ह्यूमन माइंड, उसे एक स्थान पर स्थिर करने के लिए आपको उसे लाउड चांटिंग यानी कि वाचिक जप करना पड़ेगा। फिर आपको ये लग रहा है कि okay now I am stable, मेरा कंसंट्रेशन जो है वो ठीक हो चुका है। फिर आप उपांशु जप पर आइए, जहाँ पे आप एकदम धीमी आवाज़ में मंत्र का जप करें, उच्चारण करें। और फिर आपको जब ये लग रहा है कि हाँ मैं अब और ज़्यादा स्थिर हो चुका हूँ, मेरी एकाग्रता जो है वो और ज़्यादा बढ़ चुकी है, उसके बाद आपको दो माला मानसिक जप करना चाहिए। तो ये तीनों में आप बारी बारी से शफल कर सकते हैं अपने जप के दौरान। ऐसा कोई नियम नहीं है कि आपको सिर्फ आ, मन में ही जप करना है, आपको सिर्फ लाउडली चांटिंग ही करना है। ये तीनों टाइप के जप आप बारी बारी से कर सकते हैं। ये बहुत बड़ी भ्रमणा है कि मंत्र का जाप बोल बोल के नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर आप शास्त्र पढ़ेंगे वहाँ पे ये साफ साफ लिखा गया है कि ये पहले तीनों प्रकार के जाप जो हैं वो आप बारी बारी से कर सकते हैं, आपके मन को एकाग्र करने के लिए और स्थिर करने के लिए।
पराग जी, आपने मंत्रों के बारे में बताया कि मंत्र को किस तरह से हमें करना चाहिए, क्या-क्या स्टेप्स होते हैं। कोई एक ऐसी विधि बता सकते हो कि जो अगर हमें सुन रहा हो तो वो डेली फॉलो कर सके उसे?
बिल्कुल। देखिए, प्रत्येक इंसान को, प्रत्येक मनुष्य को अपने जीवन में जो खास करके सनातन धर्म का अनुसरण कर रहा है, उसे नित्य पूजा को महत्व देना ही चाहिए। नित्य पूजा यानी आप अपने जीवन में सुबह नहाकर जब भी आपको टाइम मिले, या फिर मान लीजिए रात को आपको जब टाइम मिले। सुबह इसलिए करा जाता है क्योंकि सुबह आपकी दिन की शुरुआत होती है, और अगर आप अपने दिन की शुरुआत ही एक पूजा कर्म के साथ कर रहे हैं, तो आपका पूरा जो दिन है वो बहुत अच्छा जाता है फिर, क्योंकि मंत्रों की जो ऊर्जा है, मंत्र की जो शक्ति है, वो आपके मन को बहुत ही ज़्यादा शांति देती है। और एक शांत मन ही जो हमारी सामाजिक समस्याएं रहती हैं, परेशानियां रहती हैं, उससे लड़ने में सक्षम होता है। तो इसी हेतु के साथ आप सुबह नहाकर अपने पूजा स्थान पर बैठिए, चाहे आप पंद्रह मिनट के लिए बैठे, दस मिनट के लिए बैठे, बीस मिनट के लिए बैठे, लेकिन एक अपना एक मंत्र जो है वो आप धारण कर लीजिए। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको भगवान गणपति के लिए रुचि है तो उनके नाम मंत्र का जाप करिए, श्री गणेशाय नमः। अगर आपको महादेवी के मंत्र का कोई जाप करना है तो श्री दुर्गा सप्तशती जो है, जो माँ दुर्गा के सात सौ श्लोकों का एक ग्रंथ है, उसमें बहुत ही सुंदर मंत्र जो बार बार आता है वो है ओम नमश्चंडिकाय। और ये मंत्र का जाप अगर आप देवी के प्रति ज़्यादा आपको आस्था है, रुचि है, श्रद्धा है, अगर आप उन्हें पूजना चाहते हैं, उनकी साधना आगे जाकर करना चाहते हैं, तो यहाँ से शुरुआत करें। अगर महादेव के प्रति आपको ज़्यादा लगाव है तो महादेव का जो पंचाक्षर मंत्र है, शिव पंचाक्षर मंत्र, ओम नमः शिवाय, यानी कि फाइव लेटर्ड मंत्र, तो ओम नमः शिवाय से भी आप जो है अपने दिन की शुरुआत कर सकते हैं। और कैसे करना है, पूजा घर में बैठकर, चाहे वहाँ पे मूर्ति हो या ना हो, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो बैचलर हैं या फिर कोई बाहर रह रहे होंगे, अपने घर पे नहीं होंगे, तो उन्हें कोई मंदिर खड़ा करने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ एक पवित्र और शुद्ध जगह पर बैठकर, एक आसन के ऊपर बैठकर उन्हें ये मेक श्योर करना है कि एक रुद्राक्ष की माला, क्योंकि गणपति के मंत्र जो है वो रुद्राक्ष की माला के ऊपर जपा जा सकता है उसे। महादेवी और महादेव दोनों के मंत्रों को रुद्राक्ष की माला पर उनका जाप हो सकता है। और अगर आप विष्णु भगवान के कोई मंत्र की अगर उच्चारण कर रहे हैं, कोई जाप कर रहे हैं, तो उसके लिए आपको तुलसी की माला जो है उसका आप उपयोग कर सकते हैं। तो महादेव के मंत्र के लिए ओम नमः शिवाय, भगवान विष्णु के मंत्र के लिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ठीक है, तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमः चंडिकाय, ओम नमः शिवाय या फिर श्री गणेशाय नमः। ये चार मंत्रों में से कोई भी मंत्र आप जो है अपने घर पे, कोई भी दीक्षा की आवश्यकता नहीं है, किसी प्रकार के विधि विधान की आवश्यकता नहीं है, सिर्फ इतना प्रयास करिए कि एटलीस्ट तीन माला सुबह कर पाए आप। और इन सारे मंत्रों की तीन माला करने के लिए आपको पंद्रह से लेकर बीस मिनट से ज़्यादा समय नहीं लगेगा। लेकिन जब भी आप ये मंत्र का उच्चारण करें तब मन में और कोई चीज़ें नहीं चलनी चाहिए कि मुझे वो काम करना है, मुझे वहाँ पे पहुँचना है, अरे मुझे शाम को ये चीज़ लानी है, मुझे घर पे ये लेकर आना है, घर वालों को यहाँ पे लेकर जाना है।
ऐसी कोई चीज़ दिमाग में नहीं चलनी चाहिए, क्योंकि जब आपके मंत्र उच्चारण के साथ आस्था, भक्ति और समर्पण ये तीन भाव जुड़ेंगे, तब आपके जो देवता हैं या फिर देवी जो हैं वो जागृत होंगे मंत्र के। और हमारे लिए उद्देश्य यही होना चाहिए कि भले ही आप एक माला करें, लेकिन एक माला भी इतनी ज़्यादा शुद्धता के साथ, उद्देश्य की शुद्धता के साथ करें कि उसमें आपका भाव झलक रहा हो। तो पोपट की तरह चांटिंग नहीं करना है, रट्टा नहीं मारना है। और बहुत ही सुंदर बात जो है दुर्गा सप्तशती में कही गई है, जब देवी माँ का प्रागट्य हुआ, दुर्गा माँ का प्रागट्य हुआ, उस समय पर देवताओं को ये पता नहीं था कि माँ का स्वरूप कौन सा है। तो देवताओं ने उनसे पूछा, ओम सर्वे वै देवा देवी मुपतस्थुः काशी त्वं महादेवी थी, यानी कि हे महादेवी आप कौन हैं? तब महादेवी ने कहा, साब्रवीत, देवी ने कहा, अहम ब्रह्म स्वरूपिणी मत्तः प्रकृति पुरुषात्मकम जगत शून्यम चा शून्यम च अहमानंदा अनानंदो अहम विज्ञाना विज्ञाने अहम ब्रह्मा ब्रह्मणि वेदितव्ये अहम पंचभूतान्य पंचभूतानि अहम अखिलम जगत वेदोहम वेदोहम विद्याहम विद्याहम अजाहम न जाहम अधश्च ऊर्ध्वम च तिर्यक्चाहम। यानी कि वेद भी मैं हूँ, अवेद भी मैं हूँ, मैं ही विज्ञान हूँ, मैं भी अविज्ञान भी हूँ, मैं पंच महाभूत भी हूँ, मैं अपंच महाभूत भी हूँ। और यहाँ पे श्री ललिता सहस्त्र नाम में देवी का एक नाम है, सव्य आप सव्य मार्गस्था, यानी कि जो पवित्र और अपवित्र चीज़ है वो भी माँ स्वयं ही है। तो अगर आपके मन में ये जाप करते वक्त बहुत सारे लोगों के प्रश्न होते हैं कि हमारा दिमाग जो है भटकता रहता है अलग-अलग दिशाओं में, हम काफ़ी बार जो हमारे विकार हैं, हमारी वृत्तियां हैं हमारे मन में, हमारे चित्त में, वो वृत्तियां, वो विकार हमारे जाप के दौरान बीच में आते रहते हैं। लेकिन उस वक्त पे आपको एक बात हमेशा याद रखनी है कि जो कमल है, लोटस, वो सिर्फ और सिर्फ कीचड़ में ही खिलता है। तो जब आप अपने विकारों से ऊपर उठना सीखेंगे तभी आप देवता तक पहुंच पाएंगे। और यही तो हेतु है उपासना का, साधना का, नित्य पूजा का। तो अगर आपके मन में नित्य पूजा के दौरान कोई भी ऐसे भाव आ रहे हैं, आपको बिल्कुल विचलित नहीं होना है, क्योंकि उसी भाव से आगे बढ़ने के बाद आप जो है मंत्र की सिद्धि की ओर आगे बढ़ पाएंगे, मंत्र को जागृत कर पाएंगे। तो ये एक बात है, क्योंकि माँ ने कहा वेदोहम वेदोहम, यानी कि वेद भी मैं हूँ, अवेद भी मैं हूँ, मैं ही ब्रह्म स्वरूपिणी हूँ। अगर ये समस्त संसार, ये हमारे विकार भी माँ के ही दिए हुए हैं, तो क्या माँ नहीं है इसमें? सब कुछ माँ है। तो एक भी चीज़ से, एक भी विचार से विचलित हुए बिना हमें सिर्फ और सिर्फ हमारी नित्य पूजा के ऊपर फोकस करना है, क्योंकि तभी देवता जो है वो आगे जाकर बहुत सुंदर बात कहते हैं वहाँ पे, ते देवा अब्रुवन, यानी कि देवताओं ने कहा, नमो देव्ये महादेव्ये शिवाय सततम नमः नमः प्रकृत्यै भद्राय नियताः प्रणताः स्मताम। यानी कि जो स्वयं प्रकृति स्वरूपा है, उस महादेवी को मैं बार बार सततम नमः, सतत मैं नमन करता हूँ। जब आप एक गति के साथ, एक डिसिप्लिन के साथ, एक डेडिकेशन के साथ आगे बढ़ते रहेंगे ना, तभी आपको देवता की प्राप्ति जो है वो संभव हो सकेगी। तो एक स्केड्यूल आपको फिक्स करना है, सुबह दस मिनट का, पंद्रह मिनट का, जो भी आप फिक्स कर पाएँ वो करें। जो चार मंत्र हमने अभी बताया उन चार मंत्रों में से जो भी आपको अच्छे लग रहे हैं, मान मान लीजिए अगर आपको कृष्ण का कोई मंत्र जाप करना है तो आपके पास ओम क्लीम कृष्णाय गोविंदाय गोपीजन वल्लभाय नमः ये मंत्र है। अगर आपको राम के मंत्र का कोई जाप करना है तो राम रामाय नमः ये मंत्र आपके पास है। तो जो भी देवता के मंत्र आपको अच्छे लग रहे हैं या फिर आपको कोई भी देवता की उपासना करनी है, सिंपल आप शास्त्र उठाइए, उसमें से उनके गायत्री मंत्र भी आपको प्राप्त होंगे, क्योंकि 28 प्रकार के गायत्री मंत्र हैं। जो हमने शुरुआत में गायत्री मंत्र की बा, बात करी वो सवितुर गायत्री मंत्र था। फॉर एग्जाम्पल, ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्र प्रचोदयात्, ये रुद्र गायत्री मंत्र है। और ऐसे ही अलग अलग बहुत सारे देवताओं के गायत्री मंत्र हमें प्राप्त होते हैं, जैसे कि दुर्गा सप्तशती में एक गायत्री मंत्र हमें प्राप्त होता है जो देवी अथर्वशीर्षम से प्राप्त होता है। ओम महालक्ष्मी च विद्महे सर्वशक्तियै च धीमहि तन्नो देवी प्रचोदयात्। तो जो भी देवता की उपासना आपको करनी है, जिनके प्रति आपको बहुत ही ज़्यादा प्रेम है, उनके गायत्री मंत्र को उठा लीजिए या फिर उनके कोई भी नाम मंत्र को उठा लीजिए और उस मंत्र का जाप आपको एटलीस्ट 120 दिन तक लगातार करना है। फिर आपको बाद में लग रहा है कि अब मुझे और एडवांस्ड लेवल पे जाना है तो आप आ, साधना शुरू करें धीरे धीरे, जो मैंने बात करी गणपति गायत्री गुरु की, और ऐसे एक स्टेप बाय स्टेप आप ऊपर चढ़ते जाइए।
हम्म, हमने डिस्कस करी
तो शुरुआत आपको नित्य पूजा से करनी है, जहाँ पे आपको एक डिसिप्लिन बनानी होगी, एक अनुशासन के साथ, शिस्त के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा कि मैं डेली इतना जप जो है वो करूँगा, तीन माला, पाँच माला, पंद्रह बीस मिनट तक, दैट्स इट. उसके बाद आप अगर रात को आपको टाइम मिल रहा है, अगर आपको ये फील हो रहा है, ये एक खींचाव आपको हो रहा है कि मुझे और कुछ भी करना है, तो आप अपने हिसाब से ललिता सहस्त्रनाम, हनुमान चालीसा, फिर जो है आ, हमारे भगवान महादेव के एक हज़ार नाम का एक स्तोत्र है, फिर शिव पंचाक्षर स्तोत्र, ये सारी अलग अलग चीज़ों का आप प्रयोग जो है वो कर सकते हैं अपने नित्य पूजा में। लेकिन पंद्रह मिनट का स्केड्यूल बनाना बहुत आवश्यक है।
बहुत डिटेल में आपने बताया पराग जी। तंत्र की इतनी सारी बातें करी, कोई ऐसा इतिहास में कोई बहुत बड़ा तांत्रिक रहा हो जो Tantrasadhna जिसने बहुत गजब की की हो?
बहुत रहे हैं, क्योंकि अभिनव गुप्ता से लेकर जो रिसेंट सारे लोग थे, जो महान उपासक थे, महान साधक थे, नवनाथ की अगर हम बात करें, मत्स्येंद्र नाथ, गोरखनाथ जी और ये सारे नवनाथ। लेकिन अगर पौराणिक पौराणिक काल में अगर आप मुझसे पूछे तो उच्च कोटि के साधक मुझे जो याद आ रहे हैं, जो असुर भी से जो असुर भी थे साथ में, वो है रावण।
हम्म।
क्योंकि रावण ने ज्योतिष शास्त्र से लेकर बहुत चीज़ों के अंदर उनका अध्ययन था, उन्होंने इतनी सारी विद्याएं अर्जित की थी, तंत्र साधनाएं की थी। और ज्योतिष शास्त्र इसलिए मैं यहाँ पे याद कर रहा हूँ क्योंकि हाल ही में मैंने आपका एक फॉर्चून रिपोर्ट पढ़ा था जो बहुत ही सुंदर तरीके से आपने दिया हुआ है और it is very much powerful. So ज्योतिष में उन वे पारंगत थे रावण, और सबको ये कथा शायद पता होगी कि जब उनके पुत्र यानी कि इंद्रजीत का जन्म होने वाला था, मेघनाद का जन्म होने वाला था, उस वक्त पे उन्होंने नौ ग्रहों को ये आदेश दिया था कि आपको एक सुरेख दिशा में जो है वो आना है और ये सुनिश्चित करना है कि मेरा पुत्र जो है वो अमर हो जाए। लेकिन भगवान शनि ने उनकी बात, उनके आदेश का पालन नहीं किया और फिर रावण ने आजीवन जो शनि शनिदेव जो थे उनको अपने सिंहासन के नीचे दबा कर रखा था और फिर उनको मुक्ति तब मिली जब हनुमान जी लंका आए और फिर उनको मुक्त कराया। तो according to me Ravan was one of the most powerful and great उपासक, जिन्होंने Tantrasadhna भी इतनी की, जिनकी लाल किताब से लेकर आज जो भी हम चीज़ें पढ़ रहे हैं, रावण संहिता, उसमें भी बहुत सारे प्रयोग दिए गए हैं। और रावण जो थे वो महादेव के प्रखर उपासक थे, शिव तांडव स्तोत्र के रचयिता थे। इतना सुंदर, इतना प्रभावशाली, असरकारक इन्होंने स्तोत्र दिया। He was one of them.
हम्म। उनकी वो कब्र का क्या है, एक कथा आप सुना रहे थे मुझे ऑफ कैमरा।
ओके, सो कथा ये प्राप्त होती है जब when I was travelling to Sri Lanka आज से दो साल पहले, तब मेरी एक सीरीज़ है महासुर सीरीज़, जो एक नॉवेल है पांच पार्ट में, उसके दूसरे पार्ट के लिए I was doing field research. तो मैं श्रीलंका गया था पंद्रह दिनों के लिए और मेरा जो रिसर्च का एरिया था वो यही था कि रामायण के जो स्थल थे उस वक्त के, जो श्रीलंका में जो जितना जितना वहाँ पे हुआ था, भगवान राम ने जहाँ जहाँ पे प्रवास किया था, वो सारे स्थल का अभ्यास करना, उसके साथ साथ रावण के साथ जुड़े हुए स्थलों का भी अभ्यास करना। तो व्हेन आई वेंट देयर, उस वक्त पे मुझे एक बहुत ही चौंकावनारी चीज़ मालूम हुई, एक हकीकत। ये कहा जाता है श्रीलंका में कि जब रावण का देहांत हुआ उस वक्त पे भगवान राम ने विभीषण का राज्याभिषेक कर दिया और राज्याभिषेक के कारण विभीषण इतने ज़्यादा अपने काम में व्यस्त हो गए हैं, राज्य को संभालना था, प्रजा जो थी वो स्तब्ध थी कि हमारा राजा नया है, पूरा प्रजा का संचालन करना था। और उस वक्त पे विभीषण ने अपने सेवकों को आदेश दिया कि रावण का अग्नि संस्कार आप करके आओ। तो उनके सेवकों ने रावण का जो देह था उसे अपने साथ वे ले गए। अब वो जो सेवक थे सारे, उसमें से कई सेवक ऐसे थे जो रावण के प्रति वफादार थे। अब वे नहीं चाहते थे कि रावण का जो देह है उसका अंतिम संस्कार किया जाए। उन्होंने क्या किया, एक गुफा में ले जाकर रावण के देह को वहाँ पे सुरक्षित कर दिया। और ये कहा जाता है कि दैत्य गुरु शुक्राचार्य से लेकर बहुत सारे उस समय के त्रेता युग के जो ऋषि मुनि थे, उन्होंने ये प्रयत्न किया कि रावण को पुनर्जीवित किया जाए।
हम्म।
अब दैत्य गुरु शुक्राचार्य यहाँ पे इसलिए तस्वीर में आते हैं क्योंकि मृत संजीवनी महाविद्या का वर्णन उनके पास हमें प्राप्त होता है। मृत संजीवनी महाविद्या एक ऐसी महाविद्या थी जिसके माध्यम से, जिसके प्रयोग से दैत्य गुरु शुक्राचार्य कोई भी दैत्य को, किसी भी असुर को पुनर्जीवित कर सकते थे। तो उस वक्त पे प्रयत्न तो बहुत सारे हुए कि रावण को पुनर्जीवित किया जाए, लेकिन कुछ ना कुछ कारणों की वजह से वो संभव हो नहीं पाया। और उस वक्त पे एक सुझाव दिया गया, कलयुग में जब ऋषि मार्कंडेय आएंगे, वे रावण को जीवित कर पाने के लिए हो सकता है कि रावण जीवित हो पाए। उसका एक कारण ये था कि ऋषि मार्कंडेय जो थे उनकी उम्र 16 साल तक की ही थी, और जब यमराज उनको लेने के लिए आए वे शिवलिंग के साथ लिपट कर बैठ गए थे और उन्होंने महादेव की कड़ी Sadhana की थी। महादेव प्रसन्न हुए, यमराज उनको लेकर जाने ही वाले थे कि तुरंत महादेव ने उनको रोक दिया और ऋषि मार्कंडेय को दिया गया महामृत्युंजय मंत्र। और महामृत्युंजय मंत्र में ये कहा जाता है कि वो क्षमता है कि कोई भी इंसान अमरत्व को प्राप्त कर सकता है। हालांकि उसके शास्त्र के पर्सपेक्टिव कुछ अलग हैं, लेकिन जो प्रचलित मान्यता है हमारे यहाँ पे कि अगर महामृत्युंजय मंत्र को आप जागृत कर रहे हैं पूर्णतया तो अमरत्व की प्राप्ति संभव है। लेकिन यहाँ पे आत्मा के अमरत्व की बात हो रही है, देह की नहीं। तो कोई अगर ये सोचेगा कि मैं इसे जागृत करके 2000 5000 साल तक जीवित रह पाऊँगा, ऐसा कुछ नहीं है। तो ऋषि मार्कंडेय के पास महामृत्युंजय मंत्र था और इस बात, इस हकीकत की जो जानकारी थी वो दैत्य गुरु के पास थी।
इसी वजह से उन्होंने कहा कि कलयुग तक इसे आप संभाल कर रखिए, क्योंकि ऋषि मार्कंडेय को चिरंजीवी होने का वरदान है। जो हमारे आठ चिरंजीवी हैं, उसमें से एक चिरंजीवी स्वयं ऋषि मार्कंडेय जी भी हैं। तो कलयुग में जब आसुरी शक्तियाँ अपनी चरम सीमा पर होगी, उस समय पर आप रावण को पुनर्जीवित कर पाएंगे, ऐसा दैत्य गुरु शुक्राचार्य ने कहा। आज की तारीख में श्रीलंका में एक रावण गुफा नामक स्थान है, जहाँ पे रावण का 18 फुट का ताबूत जो है वो रखा गया है, ऐसी मान्यता है। और जो श्रीलंकन गवर्नमेंट है उसका भी मैंने एक रिसर्च जब मैं कर रहा था, उसका एक वीडियो मेरे सामने आया था जहाँ पे इस बात की पुष्टि करी गई है। तो कहा जाता है उस ताबूत के बारे में कि जो 18 फुट का ताबूत है वहाँ पे रावण का जो ममी है, रावण का जो देह है, उसे सुरक्षित संभाल के रखा गया है। और शायद आप कह सकते हैं कि वही हमारा सबसे पहला ममी था, क्योंकि इजिप्ट के बारे में तो हमने बहुत सुना है कि बहुत सारे ममीज़, लेकिन त्रेता युग में हमारे यहाँ पे भी एक ममी बनाया गया था जो रावण का ममी था। और आज भी ये इंतज़ार हो रहा है कि रावण पुनर्जीवित हो और उनका आधिपत्य पुनः स्थापित हो। तो वो जो 18 फुट का ताबूत है उसके बारे में ये कहा जाता है कि अगर किसी भी इंसान ने उसे हिलाने की कोशिश की या फिर उसे कोई हानि पहुंचाने की कोशिश की तो वो पूरी गुफा जो है वो ध्वस्त हो जाएगी। और अगर आप श्रीलंका जाएंगे तो आप उस गुफा के दर्शन भी कर सकते हैं। आ, बहुत ही दुर्गम जगह है जाने के लिए, ईज़िली वहाँ पे पहुँचा तक नहीं जा सकता। और एकदम जब आप पहुँचेंगे इतनी ज़्यादा स्लीपरी ज़मीन है कि आप फिसल जाएंगे, तो बहुत ही संभाल कर चलना होता है। और फिर भी ताबूत जो है वो इतनी ज़्यादा चट्टानों के नीचे रखा गया है कि उसे आंखों से देखा नहीं जा सकता। सिर्फ आपको जो है अंदाज़ा लग सकता है कि यहाँ पे ताबूत है, लेकिन अंदर क्या है उसके, क्या-क्या चीज़ें रखी गई हैं, ये किसी को नहीं पता।
ताबूत दिखता नहीं है मतलब?
नहीं।
ओके पराग जी, अब हम अपने PODCAST के आखिरी में आ गए हैं और हमने कहा था कि हम श्रावण मंत्र को और थोड़ा सा डिटेल में जानेंगे आपसे, उनकी विधि क्या है और उनको कैसे करना चाहिए, क्योंकि जैसा आपने कहा कि श्रावण मंत्र ईजीएस्ट फॉर्म है, आपको आ, कुछ भी चीज़ें प्राप्त करनी है, आध्यात्मिक रास्ते पे जाना है या कुछ सांसारिक चीज़ भी प्राप्त करनी है उसके लिए, तो इसकी क्या विधि होती है श्रावण मंत्र की?
ओके, तीन प्रकार के मंत्र हैं, वैदिक मंत्र, तांत्रिक मंत्र और शाबर मंत्र।
हम्म।
देखिए, वैदिक मंत्र और तांत्रिक मंत्र ऐसे हैं जो आपकी आत्मा के साथ कैरी फॉरवर्ड हो सकते हैं।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने वैदिक मंत्र यानी कि गायत्री मंत्र, सवितुर गायत्री मंत्र का आपने जाप किया, तो उसका जो फल है वो आप अगले जन्म में भी कैरी फॉरवर्ड करके ले जा सकते हैं अपने साथ, आपके आत्मा के साथ। वो आपकी स्पिरिचुअल वेल्थ कही जाएगी, जिसे हम संचित कर्म कह सकते हैं या फिर जो भी आध्यात्मिक कर्म जो हमारा रहता है वो आप कह सकते हैं उसे।
तो ये स्पिरिचुअल वेल्थ आपके साथ जाएगी। फिर श्री विद्या साधना जो Tantrasadhna में आती है कैटेगरी में, महाविद्या साधना, उसका कोई मंत्र आपने अगर जागृत किया है तो वो भी आप अपने आत्मा के साथ लेकर जा सकते हैं। अगर आपने शाबर मंत्र को इन्वोक किया है तो शाबर Mantra is like O T P, one time password. एक जीवन काल तक वो आपके साथ रहेगा, फिर वो आपके साथ नहीं आएगा मंत्र।
हम्म
हम काफ़ी बार ये कहते हैं ना स्पिरिचुअल लीनिएज के बारे में कि ये जो आत्मा है बहुत उन्नत आत्मा है और बहुत लंबे अंतराल के बाद इसका प्रागट्य हुआ है। वो उन्नत आत्मा कब कही जाती है? वो उन्नत आत्मा तब कही जाती है जब उस आत्मा ने अपने पूर्व जन्मों में साधनाएं की हो और वो साधना का फल लेकर वो आज की तारीख में पैदा हुआ हो। काफ़ी बार जब एक बच्चा छोटा होता है उसी वक्त से उसे ग्रंथों में और स्क्रिप्चर्स में ज़्यादा रुचि होने लगती है। तो ये कुछ कुछ संकेत होते हैं आत्मा की आध्यात्मिक उन्नति को देखने के लिए। तो शाबर मंत्र अगर आप सिद्ध कर रहे हैं तो उसकी कोई लॉन्ग टर्म इफेक्ट नहीं है।
हम्म।
फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने धन धान्य संपत्ति को प्राप्त करने के लिए शाबर मंत्र का प्रयोग किया तो वो शाबर मंत्र आपको इस जन्म में जो आपको चाहिए होगा वो आपको दे देगा, लेकिन बाद में ज़ीरो हो जाएगा उसका इम्पैक्ट। एक बार
कई लोग कहेंगे इस जन्म में मिल जाए वही काफ़ी है।
हाँ, लेकिन फिर वही हो जाता है ना कि आप कितने जन्म तक अपने आप को इसी चक्र में फंसा कर रखना चाहते हैं।
ये ये रेस।
आप कितने जन्म तक जो है बार बार पीड़ा से गुजर कर, सारी आधि व्याधि उपाधि से गुजर कर होना चाहते हैं।
हम्म।
तो एक ना एक दिन तो आप कहेंगे ना कि अब मुझे स्टेबल होना है। जैसे हम अपनी लाइफ में, अपनी करियर में तीस साल की उम्र तक ये गोल रखते हैं कि अब हम स्टेबल हो जाएंगे। तीस साल तक जो है हम बहुत सारा संघर्ष करते हैं स्टेबल होने के लिए करियर में, प्रोफेशनल लाइफ में। लेकिन सब की एक इच्छा रहती है कि एटलीस्ट तीस पैंतीस साल तक हम इस पड़ाव पर पहुंच चुके होंगे कि हमें फिर संघर्ष ना करना पड़े जीवन में। तो ये हम एक जीवन काल की बात सोच रहे हैं। अगर आप आत्मा के पर्सपेक्टिव से सोचें तो आत्मा का भी एक गोल होना चाहिए ना कि मैं इतने जन्म लूँगा, इतने जन्म तक मैं संघर्ष करूँगा, उसके बाद मुझे संघर्ष नहीं करना, उसके बाद मुझे फ्री हो जाना है संघर्षों से। तो अगर आप अपने मानव देह में एक गोल सेट कर रहे हैं, तीस साल की उम्र तक का गोल, तो आप अपनी आत्मा के लिए क्यों गोल सेट नहीं कर सकते? क्यों एक ध्येय आप सेट नहीं कर सकते? तो शाबर मंत्र आपको ध्येय तक नहीं पहुंचाएगा।
ठीक है, ठीक।
और शाबर मंत्र को सिद्ध करने के लिए विधि विधान बहुत सिंपल है।
हम्म
गुरु के पास अगर आपको प्राप्त हो ज़्यादा अच्छा है, उसकी कोई किताब नहीं है, कोई शास्त्र नहीं है। जो आप आपको मार्केट में जो प्राप्त हो रहे हैं वो किसी के द्वारा लिखे गए हैं, लेकिन मूल शास्त्र नहीं है।
हम्म
तो अगर आपको कोई गुरु के पास से शाबर मंत्र प्राप्त हो रहा है, जिन्होंने स्वयं ये शाबर मंत्र को सिद्ध किया है, जागृत किया है, तब जाकर आप इस शाबर मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। शाबर मंत्र का प्रयोग करना बुरी बात नहीं है, कोई भी बुरी बात नहीं। अगर आपका इंटेंशन राइट डायरेक्शन में है तो आप इसका उपयोग करिए। यहाँ पे स्पिरिचुअल लीनिएज यानी कि आध्यात्मिक संप्रदाय आपका जो है, गुरु का संप्रदाय, उसकी महत्ता बहुत बढ़ जाती है। हम ये सवाल करते हैं ना कि गुरु क्यों चाहिए। आपने शुरुआत में ये कहा कि अगर गुरु नहीं है तो क्या करें, तो हमारे पास उपाय दिए गए हैं। लेकिन अगर किसी साधक को अपने कर्मों के फल के हिसाब से गुरु की प्राप्ति हो रही है, अगर वो एक संप्रदाय के साथ जुड़ रहे हैं, सीधा अर्थ यह है अरुण जी, आपका परिवार, आपके पिताजी फॉर एग्जांपल, अगर एक संपत्ति छोड़कर जा रहे हैं ना, तो उनके संतानों के लिए संघर्ष नहीं करना पड़ेगा, कमाने के लिए या फिर धन की प्राप्ति के लिए ज़्यादा भागदौड़ नहीं करनी पड़ेगी, अगर एक वेल्थ छोड़कर गए हैं तो। तो अगर मनुष्य के जीवन में उनके पिताजी या फिर उनके फोर फादर्स जो हैं, उनके पूर्वज जो हैं, वो एक धन संपत्ति छोड़कर जा रहे हैं, तो उनको फिर चप्पल नहीं घिसने पड़ते। वैसे ही अगर एक स्पिरिचुअल लीनिएज जो संप्रदाय है गुरु का, अगर उसके साथ आप जुड़ रहे हैं, तो आपको ये बात स्मरण में रहेगी कि मेरे संप्रदाय में जो भी साधु संत हुए, वो सभी संतों ने अपनी अपनी उपासना की थी, अपनी अपनी साधना की थी, और वो सब अपना अपना एक फल छोड़कर गए हैं। इतने सारे संतों, महंतों और महात्माओं का फल, आध्यात्मिक फल जब आपको प्राप्त होगा, आपकी साधना कहाँ से कहाँ जाएगी। और इसी वजह से हमारे शास्त्रों में गुरु और शिष्य जो परंपरा है उसकी महत्ता बहुत ज़्यादा है। और इसीलिए आपको शाबर मंत्र जो है गुरु के पास से प्राप्त हो रहा है, तो वही सबसे उचित बात होगी।
और नहीं हो रहा तो?
नहीं हो रहा तो फिर शास्त्रों में बहुत सारे मंत्र ऐसे हैं जिनमें आपको गुरु के संप्रदाय की आवश्यकता नहीं है। जैसे हमने गणपति, गायत्री और ये सारे मंत्रों की बात करी, शिव पंचाक्षर मंत्र की बात करी, ये सारे मंत्र आपके लिए अवेलेबल हैं।
हम्म हम्म।
लेकिन अगर आप शॉर्टकट लेना चाहते हैं तो फिर आपके लिए कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि आध्यात्मिक मार्ग में कोई शॉर्टकट नहीं हो सकता।
ओ my God Parakh जी, आपने इतनी नॉलेज है आपके पास, मतलब हम पूरे दिन बैठ के बातें कर सकते हैं, इतनी बातें हैं आपके पास। आमतौर पे हम एक सवा घंटे का करते हैं PODCAST, ये PODCAST आपसे बहुत लंबा चा हो गया हमारे लिए, और अभी भी मेरे मन में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, लेकिन समय को देखते हुए आज इस PODCAST को हमें यहाँ पे विराम देना होगा, लेकिन मुझे पता है अब हम मेरी और आपकी मुलाकात बहुत बार होने वाली है आगे चलकर, और जितना हो सकेगा ऑडियंस जो हमें देख रही है, आपके मन में कोई प्रश्न हो अकल्ट से रिलेटेड तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, ताकि पराग जी से जब दोबारा मुलाकात हो तो हम उनसे वो पूछ सकें। Thank you so much Parakh ji हमारे PODCAST में आने के लिए, और इतनी अच्छी बातें और इतनी सार्थ-, सार्थक बातें मैं कहूँगा आपने हमें बताई। कई सारे मिथ हमारे अंदर के आपने तोड़े, और, अ, जो एक बहुत क्यूरियोसिटी थी ना लोगों के मन में, Sadhana कैसे करनी है, सिद्धि, जो लालच और गुरु, हर एक को आपने बहुत सुंदर तरीके से क्लियर किया। उसके लिए थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद आप।
I am truly grateful to you, to all your team members. और uh, मेरी आपसे एक प्रार्थना है कि पूर्णाहुति मंत्र के साथ हम इस PODCAST की समाप्ति करें।
जी बिल्कुल।
ॐ पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। हरि ओम तत्सत्, हरि ओम तत्सत्, हरि ओम तत्सत्। श्री जगदम्बा अर्पणमस्तु। श्री महागुरु ओम स्वामी अर्पणमस्तु।